ये है राजन एक नंबर का स्मलगर वो बस्ती ने हैट काटर है लेकिन बस्ती वालों की डिए उनके कलेजे का टुगड़ा है हम लोगों से बस्ती खाली कराना कोई हलुआ नहीं है बस्ती के लिए उसने पुलीस वालों को ऐसा धोया जैसे पुलीस रिमांड में धोती है चंता के रखसक बनके भखसक वाला काम कर रहे लिए हम लोग बस्ती नहीं खाली करेंगे तेरे को जो खाड ना खाड बस्ती वालों के लिए दो भगवान थे एक उपर वाला दूसरा राजन एक काम कर राजन को टपका डार लेकिन एक नेता ने राजन के पंटरों को भड़का के उसी का गेम बज़वा दिया और फिर शिरू हुई एक दास्तान चलो अब हमें राजन का तो गेम बया डाले है अब ही बस्ती बे आप उनका सिक्का चलेंगा सिंतिल बटा तेरी बात में दम तो है लेकिन राजन के बाए पित्राव को जिंदा छोड़के हमने कोई लोग अगर उसको टबकाड आते है तो बस्ती की लोग राडा कड़ आते समझा क्या यह भूरा राजन पर जान चड़कता था आझ उसी की जान ले डाली यह है सेंथिल राजन की आस्तीन का नेवला और वो जो कोने में बेठेला है ना वो एक कलेसवर सेंथिल का पालतु और यह हाफ चड़ी वाला है वेलू भूरा का एडवाईजर अम्माताय जीत के आ गई तो अमनों काला दंद एकदम धनल्ले से चलेंगा भाई क्या बलता है हुआ है बहुत बड़े हाथी को गेरा है आपने क्या एना मेटर थोड़ा रिक्सी है अगर आपन चारों जुड में जेल गया तो अपने धंदे को रस्ते लग जाएंगे इसलिए दो लोग जेल जाओ और दो लोग भारे के धंदा समालो रहा बावा इतने बड़े पहुचेवे गुंडे को टपका देना कोई हलवा नहीं है उसका कौन सा प्यादा कब मात दे देवे पता इस नहीं चलता कलिस्वरों माई थोड़ा माल कमा के तुम लोगी बैल करा लेंगे सेंदिल ने भूरा और वेलू को मामू बनायके जेल में जमा करा दिया भूरा और वेलू सेंदिल पे विश्वास करके जेल चलेगे कि वो जमानत कराएगा लेकिन एक साल होगे लाया दोनों उधरीच सड़रे ले यह है मनी जो कभीर राजन का खासम खास हुआ करता था सेंदिल अपनी सफाई देने के वास्ते भूरा और वेलू से मिलने जेल आया तुम लोग को ऐसे अंदर देखके ना कलेजा भटता है अप उनका उन क्या करेगा वाकात खराब चल रहे ले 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 कोठानी जेले जेल दुई देड़ बन के बोला था जमानत कराएगा अगर जमानत नहीं देखके अपलिक में आयागा तु समझ रहा है क्या ना गुर्मेट अभी अप उनके फिवर में नहीं है आप उन अंदर चे खोकले हो गए ले हैं क्या तफ्ली के तरेको समझेंगा नहीं और घाई के तरेको अगले एलेक्सें तक आप उन सेटिंग करेंगा ना एक साल से अम लोग इदर तफ्लीक में मचर ल आज कल गरीबी इतने है कि फंटर लोग सौकी बत्ती और क्वाटर में गेम बजा डलता है और उपर से कॉलर उपर करके बोलता है कि डॉन को अपन टपका हिला है यह अपन के मेंटर में बोलना वार उनमें बटवारा हो गया एक सेंदिल गेंग दूसरा भूरा गेंग यह ह आप उनका भाई मारा गया फिर भी आप उनने सबर का घुट पिया पापन चाता है कि तुम लोग अंगूर के गुच्छे की तरह मिल जुल किरा हो ए सेंदिल इनकी बेल करा दे बूरा छूटने के बाद कोई पंगा नहीं रूद्रा के बोलने पे सेंदिल ने इन लोग की बेल तो करवाली थी लेकिन इन लोगों के दिलों में एक दूसरे के लिए जबर्जस्त नफरत पेदा होके लिए थी आईसी नफरत जैसा साप और नेवले के बीच होती है बंदिखावा इसा करते थे जैसे एक दूसरे के बीच में लैला मजनु माफिक मुवबत है सन दो हजार उस सीन सौट के कई साल पाद आज इस जेल में नया जेलर आयल है मैं नहीं जानता पहले तुम लोगोंने कितना जोल किया लेगिन अपसे सारे जोल जबाड़े बंद हो जाने चाहिए नहीं तो ऐसी जगे ट्रांसफर करूँगा कि आदिवासियों का तीर सीधा आके गुसेगा आज के बाद यहां चरस गांजा कुछ भी अंदर नहीं आना चाहिए और अगर कोई पुलिस वाला रिश्वत लेते पकड़ा गया तो उसका सरकारी गोली से एंकाउंटर मैं खुद करूँगा मेरी बात को तक्ती पर लिखकर अपने गले में लगका लो सर, इस जेल में ड्रक्स की सप्लाई एक ही आदमी करता है, संथिल ड्रक्स को अंदर लाने और उसे बेचने में उसका बहुत बड़ा नेटवर्ख है जेल की कैदी और सभी पुलिस वाले यहां तक की डॉक्टर भी सब उसके टुकडों पर पलते जेल में संथिल के हुकम का एका है दास सारा माल जेल में सुरक्षित पहुचाना और उसे बेचना यह उसी के हाथ में है यह सारा काम वो बहुत ही सफाई सी करता है संथिल के लिए जेल में सेलफोन, सिमकार, ड्रग्स की स्मगलिंग करने वाला उसका खास आदमी है राजू राजू संथिल के इस काले धंदे का एक मोहरा है जेल से संथिल करीब दो लाख रुपए हर दिन कमाता है जिसका अड़ा जेल के साथवे ब्लॉक में है ब्लॉक के सारे कैदि उसी के लिए काम करते हैं उन्हें किसी से कोई डर दे जो भी ऑफिसर उसके ब्लॉक में छापा मारता है उसको जान से मार देने की धमकी मिलती है उसके ब्लॉक में कदम रखने से भी लोग कांकते है सेंथिल की हुक्म के बिना वहाँ चिडिया भीपर नहीं मार सकती हलानकि सेंथिल जेल से निकल सकता है पर वो जेल में ज्यादा सुरक्षित berries सुस्स करता है क्योंकि बाहर उसका दुश्मन है भूरा उनकी दुश्मनी बहुत पुरानी है भूरा के पीछे जिसका दिमाग है वो है वेलू वेलू का भाई है शिवा ये लोग जमीन हत्याने और अपना कानून चलाने के साथ साथ ट्रेड यूनियन को भी कंट्रोल करते हैं अपना मेटर अपने पास रखो और निकल ले इदर से ये देख फोन कबसे टिर्टिर करे ले उटाना हलो कब शुबारम हो गये ला बेटी किडला भो गये ली पापा गुडिया स्कूल में नहीं है अनिया दान समझ के अफ़ता दे दो समझ लो तुमारा काम हो गया संथिल जेल के साथ में बलॉक से कभी नहीं निकलता अगर वो वहां से निकलेगा तो ग्यारवें बलॉक में उसकी ताफ में बैठे भूरा के आदमी उसे मार देंगे उनकी आपस की दुश्मनी तब शुरू हुई थी, जब इन दोनों ने मिलकर एक कत्ल को अंजाम किया था एलुमिनियम के बर्तन, चम्मच, चिम्टा और टूथ ब्रश, इनसे उन्होंने हत्यार बना ली 11 ब्लॉक में भूरा के आदमियों को हैंडल करता है मनी मनी राजन के वक्त से ही इन सब का गॉडफादर है सर इन दोनों की लडाई को जेल में कंट्रोल करना बहुत मुश्कित अब इस जेल में मेरी मर्जी के बिना चीटी भी नहीं को सकती अलग अलग जगे हुए क्राइम के तार एक ही जगे जाके जुड़रे ले थे और वो जगे थी जेल संभू, राजन की मोत ने संभू को अंदर से खोखला कर डाला था चल, आगला कैदी ए तुरी देर, टी-शिट निगए लो नमस्ते सर, कौन से केस में है इन दोनों ने हाता पाई की जिस पुलिस वाले ने बीच बचाओ किया, उसकी धुलाई कर दी साही किया बाप, अच्छे से ठोक डाला, बहुत चरबी चड़े लिए उसको ए तो अपने जोज बंद कर नहीं तो जम कर दो आपना चेकिंगा जाए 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 बार फिर से चेकरा, सुना नहीं अरे दुखता है, घड़ी-घड़ी क्या साथ सिवा, बाप का नाम? संदमो खनन, किदर रहता है तू? कंजार वाड़ा, चल साड़े, तेर को जेल में फोड़ता हूँ साब, दुस्मन लोग के साथ मत भीगोना, खत्रा है अना अंदर ढरता क्या है, जेल में निपटाएंगे इसको सिवा, चल अंदर, तू भी चल, अंदर मचमच नी मंगता है सिवा जेल में अपन के साथ डर लग रहा है संथिल के लोग अपन की जान के दुश्मन है राजों को सिवा से खत्रा है साब साब मेरे परे का इसान करो, मेरे को इल्लो के साथ मत भेजो एक राज चुपचाप निकाले, कल भेज़ेंगे न तुझे, तू कोई रसमलाए नहीं जा तुझे खा जाएंगे संथिल के नाम से उसके गले में आगे ले, कहीं राद कोई या खर्चा ना हो जाए लालचेट इदरा, क्या रहे, नया भरती है क्या अब हो तुने आपन की जान बचाई, मतलब तूने आपन को अपना करचदार बना लिया है उसकी जिंदिगी का खाता आपन ही क्लोज करेगा इस जेल में दो बड़े-बड़े गैंगे, एक का नाम है सेंथिल और दूसरा है भूरा यह लोग जो आरे ले ना, वो भी शेम टूशेम आपन की तरह इस सेंथिल के कार करता है और वो सीवा, वो भूरा का चम्मच है, साब लोग सीवा का मस्ता मसाच कर रहे ले, तूने आपन की जान बचाईए, अब भूरा के आदमी तिर को ठोक डालेंगे, पंधरने का नहीं आपन सेंथिल दादा से बात करेंगा ना, यहां कोई परिशानी, वो चलगोजा दिख रहे लिया ना, उससी ने राजू को बचाए ले वेलू है, सिवा का बिग बिरादर, जेलर को बोल वो अपने बिलॉक में चाहिए, ठीक है भाई, लगता है तिर को अपने बिलॉक में तुम सब लोग साथवे में, बाकी ग्यारवें ब्लॉक में जाओ, यहां से संभू की नई यात्रा शुरूई, हैसी यात्रा जो किदर जाके खातम होईगी, यह उसके फरिश्टों को भी नहीं मालूम, संभू के अंदर एक अंगार दहक रेली थी, उसे भूरा के बिलॉक म चलना, एक हजूर हट, आजओ, अरे वेलु भाई, अपना शिवा कैसा है, अरे मज़े में, इस्पिताल से आ जाएगा कल, भाईया हुआ कैसा लेकिन, सब ये खजूर की वज़े से हुआ है, क्या आखों में बेटेगा, चल चल के दिखा, एक हजूर, चल आजा, आजा मनी बाई, वो बताया दना लड़का, यह है, फोन करता है, नाम क्या है, शंभू भाई, अपन का बाई, शिवा इसी की वज़े से तफलिक में, इसी की वज़े से सिंतिल का गुर्गा बच गेला, मौन करता थोर दाल, जोगरे, संपत, जी बाई, कल तेरी बेल हो रही ना, वेलू, संपत की जगे इसको खित्मत पे लगा दे, खाना अच्चे से पकाना सीख ले, अगर भाई लोगको खाने में टेस्ट ने मिला ना तो तेरा टेस्ट निकाल देंगे, हाई जग, है शंभा, यू, इस मेरा फ्रेंड शंभू, हाई मान, नाव ही खाना कूकिंग, सुन शंभू, नया जलर बहुत खड़ू साथ मी है, समल के रेने का, समझा ना, समझ गया, और एक बात सुन, अगर कोई तुछ से मिलने आया ना, तो उनसे मिलने की रिस्वत लेने का, बोलने का बीडी का बंडल, सिग्रड का पैकेड या पंडर पोरी तंबाग बुलाने क तेरे लिये नहीं रहे, भाई लोग के लिए, अपना इस दुनिया में कोई नहीं है, इन तो भाई लोग तेरी बहुत बात लगाएंगे, ये मारिया भावी को दे देना, ये तो वजन में बहुत हलका है रे, अरे नया जिलर आएला है, अरे साब अनाज को लात मारे ले, कस आज के बाद, जो कुछ भी आएगा, पेटिशन रूम में चेक होगा, और जो भी मेरा ओर्डर नहीं मानेगा, उसकी वर्दी उतार के, कैदियों का टॉयलेट साफ करोंगा, समझें, भाई, जेल में कोई अपल लोग की टिप दे रहे ला है, इसलिए पंडू लोग अपने इसलिए भी बड़े थुर्रम खा, क्यों नहीं हो, जेल के अंदर आप एक नंबर कारी बन के रहे जाते हैं, इधर हर काम खुदेच करना पड़ता है, नहीं तो, थोड़ा हो डाल दे, तस्रीव पे डंडे पड़ते हैं, कम डाल, किलिस्टोल बढ़ जाएगा, बस बस, जा जेलर से बात किया, हो जाएगा, भाई, ये संपत, कल जेल से चंपत हो रहा है न, तो इसका फेवरेल पार्टी कर दो न, बेचरा खुश हो जाएगा, जा उदर से पानी ले और टालेट साब कर डाल, सुना न, एकदम किलीन करना, संपत, इधर आ, अहां हां भै, गुटनो जा जा रहा था तो सोचा पाटी लेलू, नहीं देला पाटी है, अभी देला पाटी है, गुट मत बोला कर जुट बोलने से पापो का घड़ा बर जाता है, ये जिंगूर, पैखाना धोते वक्तों धागा मत तोर देना, अंदर मोबाईल लटका के रखेला है, अगर वो गय तो तू भी गया, अगर भाहा निकिए हो चलो, चलो पाइनिको शब लोग, बाइनिको शब लोग, मनी, फोन निकाल शट, चल जल्दी कर, फोन और डिरक्स एंधिल के बिलाग में मिलेगा, ये लेकिन हमें टिप मिलेगी तेरे पास फोन है, इधर सब सरीफ लोग रहते है, कुछ नहीं मिलेगा, देख बड़ाओ, इजद से दे दे, वरना हमें पता है कैसे निकालना है, अब, आप उनको मालूम है फोन कि इधर है, तो लेकर आओ, उसको लेकर आओ, तू नहीं रहे, ए तू चल, पर्ट साब फोन इसने दिया है, इसको ले जाओ ना, कहा है तू, किल पप, वो लड़का कहा है, जिसने हमें फोन दिया था, सर मुझे लगा था, आपने इससे बुलाया, ये वो नहीं है, उसे लेकर आओ, जल्दी, संबू के जेल आने की वज़े, यही केरम का खेल है, संबू केरम का माहिर पीलेर है, बोले तो, चैंपियन है, लोग पड़ाई लिख़ए में इंवेस्ट करते है, इसने केरम में इंवेस्ट किया, अज नो साल पहले लोग उस पर बहुत बाजी लगाते थे, संबू को पहल संबू को केरम का चेंपियन बनाने वाला राजन था, राजन अपनी बस्ती वालों के लिए किसी से भी भीड़ जाता था, इसके लिए बस्ती वाले उसको अपना बगवान मानते थे, और उसकी एक आवाज पे औरत क्या, मरत क्या, सब मरने मारने को तयार रहते थे, उसके पड़न लागे के सारे बच्चों का सबसे बड़ा हीरो राजनिष्था। उसके सामने रजनीगान जैसे एक्टर लोग भी पानी भरते थे। राजन जो कहता बच्चे वैच्च करते तीर की तरह निशाना लगाने का। कर लोगों की लिए केरम कुछती करो, बड़ी बिल्डिंग करो, अगर इसमें इंट्रेस्ट लिया तो तुमको इसके जैसा स्पोर्ट्स कुटा में नौकरी मेलेगी, और नौकरी मेलेगी तो फारण जाने को मेलेगा, फारण में नौकरी करके जब उधर का पैशा इधर आएगा, तब आप उनके गा अगरी लग गये वाप, कहरम चिकना ने तो और पाउट डालू क्या ये, संभू, ये संभू, रावो का सुनके टेंशन मतले, बीपी मत बढ़ा, आज तक अभी हा रहें क्या? ये घमूरी, खुझली को कर रहा है, प्लेयर डिस्टब रहा है, अप उनको खुझली का आदत है, आद में खुझा, क्या, चैंपियन के आगे बच्चे को बिठा दिये ला है, ये बच्चा किसको बोला, रुप तेरी आने वाली नस्रे खराब कर पै, ये शिवा भाई, चा कौन राजीव गांदी? अरे अपना प्रोधान मुंत्री रही, ओड़कर अब तक कहा पहुचा होगा? अरे बहुत पांदीता, अरे बाबाच, अरे ला चिंगर भी चलेगा दे, अरे राजीव गांदी को उड़ा दिया, कौन रहे? अरे जंगा लूट पार्ट मचा हाँ है, कर्टी मारो, कर्टी मारो, रूम खाली करो, चलो, संभू, अगर हवा का इस्टॉम आएंगा तो तो अरे इसे इच बेटिंग करते रहा ना, तो बहुत कमाएगा तू, अरे सोने का इस्ट्राइकर होएंगा तेरे पास, अरे भाई को पता चलेगा तो उसको अच्छा नहीं लगेगा कि आप उन जुआ खेलता है, वो चाता है कि आप उन इस्ट्रेट लेवल का तैयारी करें, अरे इत्ता गलत होता जुआ तो सरकार लाठी काई को निकालती है, बॉल, यह लाई, चाय खानी का, अरे इंदो ना भाई, अरे रख रहे है चोर बाकिर में, ठैंक्यू, अरे भाई, यह लूटम लाठी काई को चल रहे लिए, अपने देश में चलता है, मरता कोई और है, अटाल रहे है, ठीक साथ हो, चल परदान मंतरी के अथिया होगे लिए, इसके लिए यह लूटम लाठ मचा रहे है, तोड़ना मत भोल देता हूं थीक नहीं होगा देख राजिव चच्चा के जाने से इल्लो का फाइदा हो गया इस अर्यादे में तोड़ेगी है शंबू इधरा रहा है मेरी अलाद इधरा तेरी मां बुला रही है आज तेरी मां के दूद का कर जदा करने का टेम आ गया है चल को कोई रोग नहीं सकता है मां के आज पिछारे पढ़के बाहरा जाओं आजा मां आजा मां किदर कुछरे लिए है अब इस्ता सामांत तेरी देर में भी नी मिलता मेरी खूप मां यह स्रिलाई मसीन का वजन आप उसे भी ज्याता है मां यह क्या मिया भाई के और्थों की त तिरे टिकली की तरे क्या और तेरे को मेरा ये कटीला बादन और ये स्काटने दिख रह ला अच्छा स्करट है क्या आप उनको लगा लुंगी अ पोल डालेगी अ अब यह चोरी का माल नहीं है मेहनत का माल है देख किती महनत करनी पड़ रही है अब उनको मसाला पीछने वाला मिसकर विल गया अब उनका लिसमें गन्ने का जूस किएगा जही बोला बंपू अब देखो मिला माइक्रो हवाज करेगा अरे मा ये धोबी लोग का वाशिंग मशीन गली में से घुजबी नहीं रहे ले अचा मा वो जो सिलाई मशीन तुने डापाता ना वो एक लड़की आप उनके हाल से छीन के भाग गई तेरी को उसने जरासी जलक दिखा दियोगे और तू मसीन देके आ गया मसीन के बदले उसने कुछ दिया कि नहीं तेरे को एक क्या यार पूरा दस बाइदस का जोपड़ा सामान से भर गया मशीन का क्या कर दी सिलाई मसीन से अपनी फटी जिंदगी में पेबंद लगता ला मिरको दे ए बसंती कावेरी के बेटे को दे अपनी मा के लिए सारी एस वाराम की चीज़े चोरी करके लेके आया है और यह मेरा उल्लू का पठ्था इस उल्लू जैसा केरम चंपिया नक्खा बस्ती में नहीं है तो बेटके केरम की गोटी खाऊं क्या अरे तेरा बेटा ही रहे अरे मादुरी गुस्ते का माहौल बन गया है हम आपकी भावना को समझ रहे हैं यह ले सुनार के बाहर जाके आंगीटी बन वाले केरम से कमाई हुआ पईसा है अरे जाओना साब यह शरीफों की बस्ती है पहले इसके घर की तलाशी ले क्या साब यहां पे गरीब लोगों पे तबदबादी पारे हो अगर गुर्दे में इतना ही दम है तो बॉर्डर पे जाओ न अपाजी बनाओ यह टाइम खोटी कर रहे हैं वापस कर डाल अब लोगजोगे क्या मैं तो चोर की महिएत में भी नहीं जाती है चल गर चल डूरस ता साब में तो बोलता हूं रुदरा भाई को बुलाते हैं क्या हा बुलाले बुलाले रुद्रा, राजन का छोटा भाई राजन के टपकने के बाद अख्य बस्ती का केंग वो इस था आप अनको मालों में कि कल राज जो दुकान लुटी ना वो तुम लोगों की कारस्तानी है शरीफ बनने की एक्टिंग बहुत हो गई चुपचाप सामान लाके दे देने का वो क्या है कि तुम लोगों ने जो दुकान लुटे लाना वो आप उनका जूट है क्या चिंदी चुरी करके बस्ती और आप उनका नाम खराब कर रहे हो चुरी कमाल किसी को आजम नहीं होएगा तुरी के टीव में फिलिम देखने से आखे सूच जाती है यह जिम का डंबल उड़ावाए यह औरत लोग का जिम खाना तो घर पर ही अबाब कितना वजनी है यह अब उन तो बोलता है डबे में पथा रखके वापस कर देते हैं क्या रहे शम्भू वह अपन अम्मा के भाइकावे में आ गया तो इसने अपन की नाग तोड़िया अपन इसका कम्प्रेंट करेगा रुक आपन दिखता है क्या कर रहे लिए पहले आप उनको बताईए क्या फिर चोड़ेगा अरे इसमें बैटके नहाएगी और उसी पानी को फिल्टर करेगी तेरी को मालू मैंना अपना बस्ती में पानी का कितना साटेज है तू भी इसमें बैटके नहा ले ना अरे बुड़िया चल यह कपड़ा दोने अवली मसीन है फेस वाला पानी प्रेगी क्या बाए सब समान आ गया खाली स्लाइ मशीन का में ओ साब चलता है यह जल्दी जल्दी पैर चला यह शंब को मिलने बोल रुद्रा ने तरको घर पे मिलने का बुलाया रे पता नहीं रे उसके गर का रॉकल घटम हो गया होगा तो राशन की लाइन में लाइन लगाने के लिए बुला रहा होगा शंब यह गुंडे लुक की गुलामी करने सच से कुटा पाले थे हैं आयर कंटाल गया हो रहे आयला पासपोर्ट थो ना तो सुमालिया भीमालिया चला जाथा रु पुद्रा भाई यह टेलरिंग का कोस थोड़ी का रहला है सिलाय मशीन माचडी करके यह क्या उसमें धागा डालेगा मसीन तो खाली एक भाहन है रहे वो चोरी वाली रात को इसका नागपूर फोड़ा था ना तो वह ठासन निकाल रहा है वो माफी मां के मांडवली कर ले ना ना llica मामला जिंगम की तरह खिचे गा तो भी रुष को भी बोल दो ना कि मेरी मां को अगे सऑरी बोल दे काई को गरे और restagtव अब ऑई उसने की मां को देुस्यका दे धिया तो आप हुन। यू तो भी तो इसके को खाएill आप ऑखने लाय अमींचे ख़़्या बित कोई तर्बल नहीं आना चीए कंपल्मेंट नियागी क्या रहें बूट सूपिंग कर रहें अरे नहीं वो भूरा का बाई संकर इसको गुंडा बनने की बहुत तमनना वो दुकंदार हटेला अपन उसको जानता है एक बार दो रुपली के चकर में उसने एक आदमी का मुर्ड चलाना इस ट्राइकर चलाने वाले हाथ किदर ये सब चलाएंगे तुझा हम लोग हेल अब करेंगे तेरे को ठीके भाए शंबू इतनों ओपर चड़ने को कौन बोलारे हाथ चुटाना तो एक दम उपर चले जाएंगे मैं तो बोलता हूं भीमा करा लेते जिंदगी के दुरबिन दे रहे यह दुरबिन मस्चीज है रहे किसी के भी घर में घुच सकता है अभी तो हो मसीन चोर अपने को पक्का मिलेगी शंबू कोई एसा घर डून ना जहां कोई मस्त हिंदी पिट्सर चल रहे लिए थेडर का पैसा बच जाएगा जब तेरी उससे पहली बार मुकलात हुई थी तब वो निंजा में थी ना तो क्या हो गया पैचान लेगा एक अंदर की बाद बताओं क्या उसकी सरट का टूटेला बटन आप उनके पास है यह शंबू लाना अपन भी देखेगा विना तुर अब इनके तरको कुछ दिख रहा है गया नहीं रहे तब तो वो सुरक्सी था बाप साहिए बेटा यह भाई दिखा ना अब उनको भी देखना है बाद अवे तरह बाप तरह ड्राइवर है ना इज़त से मसीन वापस कर अगर तुम लोग के साथ अपुन को कोई बात करता देखेगा तो आप उनकी सादी के वान्दे हो जाएंगे बाई कंफरम में वही लड़की है आरे साव टका यही है देखा नहीं उसका बटन टूटेला है अपने भी देखा अब या मसरीं के बारे में पूछना चल ए दो चोटी इजट से मसीन वापस कर दे नहीं तो तरी साइकल चिन लेंगे उनकी इस एरह में बहुत इजट है अप उनकी इजट की फजीती मत कर गली में बिलनी शेर नी बन रही है महले से बाहर निकल रहे सारी हवा निकाल देंगे चिंदी चले मत करना तेरी फ्यूचर भाव अत्रणिया निकाल के हाथ में दे दूंगी चल निकाल बटन वापस कर और निकल ले अप उनने तरी फुष्टी कर ली है मसीन वापस कर कईसा पेचाना तू अप उनको अरे वह आप उन नहीं बताएगा अप उनका थोबड़ा देखा था क्या तू देख आप उने थोबड क्या रे डांबर क्या कुछ नहीं दीदी मैं कबसे इसको समझा रहा हूं कि अपने डांबर फ्रेंट से कुछ सीख ले दो चुटी तू आप उनको हूल जपाट देगी तो आप उन इतर से वटक जाएगा क्या देख वो मसीन वाले ने ना आप उनके उपर केस ठोक डाले ल सिवा वो मसीन चोर छोकरी मिल गई तो उसको बोले जचा मसीन वापस का रहा है अरे बोला मैंने लेकिन वापसी नहीं कर रहे लिए अरको हुल पट्टी देख्या है वो चिपकली दिखने में वह शकल से बहुत अच्छी और कप्डों से गरिब लगरी ती भाई अरे राक किदर खाने वाला अरिकाने अले लुप भूर करें लिए अरे उसने फूल वला लूंगी मरे इसके साथ तो अपना घर बसाने कहा पिलें तक प्यार से अपने को देखके गुस्ता से अपना वल्ली को ठंडा करके बात करना अगर नहीं बोली तो प्लीस बोल के पैर में गिर लड़की का बाप लॉरी ड्राइवर है जो भी लड़की छेड़ता है वो पर लॉरी चड़ा देता है लोग तो फट्टो निकले को कौन बताए कि वो तरफ वन साइड़ के बिर्यानी मां के शुखे वेच्वारे तू इधर काई को खड़े ला है रास्तादेरे बाप काई ग मसीन नहीं देगी क्या करें तू राख ले वो मसीन उसे अपना कफन सिल्वाना ये चंद्रा मरूम राजन की बेवा लॉर क्या नहीं समान के लिए इसला है और क्या क्या चुरू युआ ठीक है चिपकर कान मत खाओ इधर काई को आई चंद्रा चिटफंट भरा था रमेशन और थोड़ा से सुना भी गिरवी रखा ता वही मैं चेक करने को आई है ठीक है मैं चेक करके बता दूगा तुझा वो जो जाडू मुछ वाला है ना वही उस फुलजड़ी का बाप है तिल उसकी चुगली करते है ये थोड़ा इज़त से रहे है भुजूर के वो एक तो ब फिर तु ये बसी से किदर चली जाए चाल मारने देना अपन को क्या है अब लोग चाय भी दें चंद्रा वो छोक्रे को पहचानती है पानिकम का बेटा है राजन की मोत ने चंद्रा वो ऐसे मोड पर लाग खडा किया जहां शंबू और चंद्रा की जिंदगी मच्छी के ज जाल के मापी बुलाज गई देना अपन मा को लेके बहुत सेंटीमीटर है अब मा की इतनी इच फिकर है तो मा के लिए फिलाट ले ले ना लूंगा ना गोबर्मेंट की कोई स्कीम तो आने दे अपना गांदीशी का बहुत बड़ा टेबल फैन है अपना बापु बोलता थ को एक गाल पे मारे तो दूसरा गाल भी दे देने का आप उन भी तेरे को दूसरा गाल लाल करने को दे रहे लाए पर केश नहीं करना तो और इस केरम टूर्णामेंट के विजेता है शशी कुमार पहली बार शंभू को मैच से आउट होते हुए देखा है मालम पट्टी कर क खेले ना तेरे को भगवान का गिफट है इसे बसती की लोगों को सिखा ठीक है अगले साल चानस मिस नहीं करें ये साल तो लोबान जल गया ना चल जा देखो अपुने ना वो सिलाए मसीन अपुन की फ्रेंड को दे दी उस बिचारी को बहुत जरूरत थी उसके पस पईसा नहीं था ना कर चल निकल सुना तेरी बहुत पेटाई हुई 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 अप उनका थमसाप तोड़ दाला अप उन कैरम नहीं खेल पाया पूरे साल क सत्यानाश हो गया और तुमलम लगा रही है तू लड़की नहीं होती ना तो तरेको कैरम के बीचों बीच बिड़ा के तेरे पर रॉकल डालके जला डालता चल निकल अभी यहांसे अरे पदमा जब तू बालों में तेर लालके दो चोटी बानती है तो बड़ी याउम लगती है कल टंकी भी आजाना अपोलोजिस करने अरे इत्ता उपर काई को लिगे जाना मेरे को धक्का देने गाए राजा है क्या चल तो सही शंबू के जेल जाने की एक और वज़े थी याद्मा और शंबू का लाओ तो चल यह अरे अरे गभरामा तो चड़ जाए आप उन सब देख लेगा अभे देख लेगा वाई तो पर अब्लम है पहले तू चल यह मैं हूना है नहीं तू चल पहले अचा चल दोनों साथ में चड़तें चल देखना नहीं है यह चड़ने में मजा रहा है यह नहीं फट्रेली यह आपने एरिया में तू गुंडी बन के गुंधिया ना इधर देख कितना हुआ है अवा निकल जाएगा तेरा उदेख व आप उनलोग का ही लगए तू हां दातों में कॉनसा पेश लगाती है तेरे मूँ से लवन के खुश्बुवार ही लिए कोईले से मांचती है तो यह अब यह तू क्या करी तू ही खुश्बु ले सकता है अपों नहीं ले सकती एक काकी चल कुछ पढ़ना लिखना सीख अरे अब मैं पढ़नी के क्या करेगी बिटा मेरे बेटे को जाके पढ़ा पांच वी में पांच बार फेलो चुका है एक नंबर का निखट्टू है वो तू ही जाके उसको कुछ हिसाब किताब सिखा दें सर्फ हिसाब नहीं काकी बाले जी भी सिखाएगी पदमा की पांचों उंगली घी में और सर कड़ाई में आगया तू अरे क्या करे लिए कुंडिकाई को लगाई तेरी माँ चाहते है कि आप उंदर को सब सिखा दे अईस अस्ताल में माँ को फून की जरुवत है जल्दी चलिए पापा अरा बाप के समने भोली बंद्री यह तेरी शरारत कली देगली थी यह बाई चलाटना है क्या है सब रस्ते पर खड़ेओं के लड़कियों को ताड़ रहा है नहीं सब वो रिवेलेटी में मतलब बोले तो रिष्टेदार सब तो घर पर रिष्टेदारी निवाने का ना इधर ओड़ पर दूर बिन लगा रहा है अरे साब अभी तो सिरफ घुरम घरी चाट यह नाई की दुकान लेकर का गोंब रहा है साब यह सब्सक्राइब अंजु बबाब स्टाइल है स्टाइल है सब आजा सडक सड़क नहीं देगी नहीं कोप का इखाता हूं यह मनत के छोड़ दीजे नहीं तो तूट जाएगा अरे साब इतने सी बाल उगाने में दस वारा किलो नारिल का तेल घुजगिला चोड दीजे अच्छा यह तेरा द सबाप पुलिस की नहां बुर संथिल से पुक पुकाती है क्या एक तो ततरी कमर सारस की गंदन जसी पतली ऊपर से दो डो बेल्ट सब यह इसे संसे शंसे सणी बना सब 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 यह मनत का बढ़ा है वए वा अब अब को चोटा ऑगे बड़ा मटका पीछा चाल पानी कार आ, यह पानी लेकर आती है तेरी अम्मा था तो ने अम्मा से बढ़के तूने यह पर कप कटाया अच्छा लग रहा है अ यह पादमा किसकी है के बजच की है चल अब यह मेरे बापु नाली में गिर गए अपु नाती है जल्दी चलना लड़की चट रहा है दू क्या एक यह अपन का छोटा भाई है अच्छा अपना साला ही क्या यह जोड़े चड़ी पहना है सहीए गर्मी में आवाज आना चाहिए दिल लगा के पड़ाई करा बज़िया अरे बाप तू जिंगुर से का को बात की एक उन्दन उसका नाम जड़ा इज्जत से ले हो सकता है कि कल को अपन की उससे साधी हो जो और तू उसका साला बन जाए तू साला इ पूरा के दुश्मनों ने उसको मारने का पिलैन बनाए ला है अपन के पिचुआ है अपन के पिचुआ है यह बाए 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 बंगडी देना रुकना पुन पहनाता है तूटनी चाहिए प्यार से पहना इला है ठाँ जड़ बाए इला है जड़ जड़िया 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 है इसने पेजा तेरुको आगा शेयतान कुछन सुरू कर दे रोकडी हो जाएंगी आजा सिवा चाय मंगा हूँ गया इधर भाइलों का डिसकासन होने वाल है तुम अंडी लेकर कही आट वो क्या है ना पादमा को प्राइवसी चाहिए था इसलिए कोप्चे में बठे लाए तो फाइस्टार में जाने का ना जा ना काई को अज़्जत कर रहा है अरे शिवा खाना ठंडा हो रहे लाए चल अभी अज़्जत से उड़ जा एक दम कमतियों कान में रहे के थेल दले के चल वाटक चल वाटक चल अगला टाइम एसी में बठेंगे चल क्या ओडर किया थारे खाने को छुआ नहीं यह भाईलों को खिलाने का तो खिला देंगे अब लोग अपने खाने का पैसा दो नहीं देंगे तू भी मत देना आइसे रिवेल जाना चल चल महरबानी मत कर चल रूद्रा भाई आईये तर्मत बिंदास खा बिल मैं दूंगा ए मेरा परस अंदर है गया अरे उनलों को जानते बाद में ले लेंगे कोई संधिल का नाम लेकर तेरे को भटका रहे है जैसे कॉमन फ्रेंड होता है ना वैसे कॉमन दुश्मन है तुम दोने अपनी दुश् का दिया जलाने का क्या क्या सरकार भी अपने स्मलगीं के धंदे पर फन काड़ के बैढ़के लिए सफ़ी बात है बाई पहले इलेक्टोनिक सामान कितने तकफिलीग से मिलता था अभी हर्चे के अगुले बले अक्का जिंद्गी आप लोगों ने इलेक्टोनिक का झोल के अभी पोडर बेचेंगा ए इतने सालों तक हम लोग वाइट कालर काम करते थे इसलिए पुलीस हमलुक के गिरेबान में हात नहीं दाली समझा और बदले में हम लोग भी उनकी मुट्टियां गरम करते थे लेकिन जिस दिन पोडर की दुनिया में कदम रखे तो ठोली लोग को बहुत माल देना पड़ेंगा और अगर हम लोग आड़े फटे ना तो कुत्ते की तरह दवड़ा दवड़ा के मारेंगे और अब उनको देर हो रही है ठीक है अपन लाता है रुद्रा ने भूरा और सेंथिल के बीच मानवली करा दी लगरेला था कि आप उनके बीच गैंग वार नहीं होगी लेकिन किसको पता था कि शंबू की एंट्री इनके गैंग वार को फिर से शुरू कर देगा पता नहीं तेरे और शिवा के बीच में क्या लफ़डा है अब वेलू भूरा सब के सब तेरे खून के प्यासे बन गए हैं तेरे पास अभी एक ही रास्ता है तो कुछ भी करके सेंथिल के ब्लॉक में चला जाए है इधर है साब सलम साब उने हमें फोन देने का खत्रा क्यों मोल लिया हां अगर आम वहां वक्त पे नहीं आते ना तो तेरा गेम बच जाता अगर तुझे अपने जान की सलामती चाहिए तो उनसे दूर रहे कुछ दिनों बात तुझे दूसरी जेल में भिजवा दूंगा यह जेल आप उनकी घर से बहुत करीब है तो जब भी मां को आपन का दीदार करना होता है तो इधर चली आती है पढ़ना आता है क्या कोशिश करेगा तो पढ़ लेगा चिठी पढ़ना शुरू कर काम पे लग जा यह ले चिठी पकड़ और जाके ठीक से पुकार कर चल नि को देगा तेरों को वह शोक है तो आपना गुर्दा वेज और मेरे कुर्दे में क्यों चारे लाए तेरी नहीं के लाए तो दम मांगा था उससे चिरान दे दिया अरे डाक्टर खाना नहीं मिलेगा तो चलेगा पर माल मंगता है अपन लोगों को यह चेचवे इधरा चल एक दूंगा ना जुलाब लगेंगा मंगना तो पड़ेंगा घबरामाद दादा अपन मा लेकर आएंगा अपका डैडी का नाम देओल आरे लाव अक्षय पपा का नाम कुमार संगडा इधा का नाम कुट्टेशवर यादा हो यह अपोने नाम बो शादी बोलते हैं किता का नाम यह चोक्रा शांती आप ने बापु का नाम बोल शांती शीकुरते बढ़ा दिया यह लोग ने अरे दादा बंडे को राजु का आवा बोलते हैं टेंसन नहीं लेने का क्या देख रहेला है राजु अपुन का फरेंड उसे बात करनेगा था पुलिस के लिए स्मगलिंग रोखना एक बड़ा सिड़ता है मुलाकाती जालियों से माल सिप्लाई करना चाते तो शाने पुलिस वाले उसे रस्ती से आलम यह था कि चाय अचार की शीशी हो या लंबी वाली चाकले सब के अंदर माल था पन लोगों ने हद तो तब कर दी जब साबुन के अंदर भी माल शी पड़ा था क्या सम्भू भाई क्या बोलते हो कोई तफलिक तो नहीं है कोई तेरे को मिलने नहीं है आप उनको बिलोग चेंज करने करने लोग क्या रहे है अपुन की जिंदगी बढ़ाने वाला यह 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 वो एक नंबर का केरम पी ले रहे है दादा को इसके साथ खिलने में मजा यह अपुन की तरफ सा दो बीडी बाई के नाम पे बाई पर चार सम्भाजी बीडी लग गई जिंगुर लोग उस पर लगाओ हाँ तदा हाँ सेंतिल भी केरम के खेल का बास्सा था क्योंकि राजन नहीं उसको उंगली पकड़ के सिखाय लगा लेकिन सेंतिल के इलम में य जान बूच के आ रहे लाएं हैं हाँ ए चल रहे दो बेड़ी खा लेगा अब उन हार गेला है चोकरा जीत के लाए बहुत हार गेम इसका है आपको बाहर जो भी करवाना है वो सेंथिल यहीं से कर देगा जब वो चट्ड़ी पहनता था तब से जानता हूं से राज जन का गेम बजाने के लिए मेरे पास ही आया था मैंने यह उसको प्लान बताया था फिर पैसों के लिए वो मेरे खिलाफ काम करने लगा कैसे वरुसा करूं उस पे ऐसी बात नहीं है सर सेंथिल अब समझदार हो गया है जब से आप अंदर आये हैं तब से वो आपके साथ मी और किसी बड़े नेता से कहकर जेलर पे दबाव डलवा दीजिए उसके फायदे में आपका भी तो फायदा है ना हाँ बोल क्यों मिलना था पार्टी में वापिस आने काई कर दिया ना वही थूप के चाटने वाला काम लास्ट टाइम तुने बूत कैप्चरिंग करके अपोजिशन वालों को जितवा दिया था अब मेरी पार्टी पावर में आने वाली है तो चला आया चड़ते सूरच को सलाम करने है अप उन वो बस्ते में कभी नहीं जाता जिदर अपना हस्ती का कदर नहीं इसके लिए तू दो मूव वाला सांफ है भूरा तेरे जैसे नहीं है उसने हमेशा मेरा साथ दिया है तो मैं तेरे लिए उसको क्यों छोड़ दूँ दादा आप उनको कुरसी का लालश नहीं बस आप उनको पार्टीकल लेबल चीए आप मेरे बोलना पे मज्जा होता था था मेरा काम के दिखाएंगा बंदरगा के छे यूनिन में से तीन यूनिन आप उनका कंट्रोल में पांचो लोग हमेशा मेरे साथ खड़े लें आप मेरे पर भरुसा चालू करो ना जितना पैसा बोलोग उतना दूंगा जस करोड बीस तिया शंबू आपने बटन मत कोलना अपने चोटो को लिए यह पूछ रहा था मेरा बाप कैसा दिखता है तू बाहर कब आएगा अरे लोग जितना दुबाइ में नहीं कमाता हो इतना जेल में कमारे लाओ मैं जरा उसको उठा तो उठेगा तो रोएगा जब वो पूछे बाप क्या काम करता तो बुलनेगा दवाई संभू वो जो सामने सूखी लकड़ी खड़े ली ना माल उसे के पास है अगर तू माल लाने में मदद करेगा तो तो तेरे को बिलोग में ले ले लोगा तो येंग्स्टर की जिंदगी भी एकदम नशडी जैसी होती है इधर खामोशी और सन्नाटे नाम का परिंदा पर भ कुछ न कुछ चलता इच रहता है नसीब का दरवाजा खुलते ही हाथ डालो और जो मन करे उठालो अपने करजे चुगाने के लिए यहां कुत्ते के माफिक काम करना पड़ता है बॉटल मनी मुत्तु स्वामी को पुलाओ मुत्तु स्वामी हाजिर हो तुरे पितन जी का न अगले महीने की अठारा तारीक पर तारीक यह इच कोट का दस्तूर है और इसी तारीकों के जाल में यह मासून किड़े फच जाते हैं जिसकी जिसकी टांगे फेलिए पहले उनको चेक करो सार यह रहा चल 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 बहुत कुज लिए तेरे को चल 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 यह अफ्रिकां आजा इंदी सिखा की नहीं है वी तक इस बार अपन ने संथिल दादा से वादा किया था कि माल के साथ सिमकार भी लाएंगा लेकिन इन लोग ने हाथ में दस्तान पाइन के सब खीच लिया संथिल दादा अपन से बहुत नाराज होएंगा क्या हुआ अपना पूराना चपल मेरे को दे और आप उनका यह नया चपल तू पाहिन ले काई को अब यह पाहिने से तेरा वजन बढ़ जाएंगा अपन सत्यागरा से लोटा है जो चपल बद लेंगा चपल कैसा लग रहा तेरेको अच्छा ए अच्छा लेना अच्छा ल अच्छा लगा और ना मैं भाग जाएगा अच्छा एतनी भार ही को लग रही है मां कसम अंदर माल है अगा जल्दी चल आप यह नाम के इतकी आरे लिए जलर माल अंदर आने ही नहीं दे रहा है क्या दीन आ गया वाप किपकली मार के उनको भर के जिलम में फिना पड़ रहा है पर शुरूर मसता रहा है इतनी बास क्यों हो रही है दम्मार जवाब बिल जाएगा यह काय को स्वरक जाने वाला काम कर रहे लिए अरे मम्मी उदर वेट कर रहे लिए आपने जैसे खेलाडी का आइडिया फेल हो गया है तुने क्या जोलकिया है आपन पुलिस वालों का चट्टी पंड़े में हलप करता है तभी आपने निव इसकी समगलिंग से तु बहुत मळ कमाता है आप उनको कैको दिया आपनकी जान को बहुए आपकी मिलोग को शुरक्षा कोष बनाना चाहता है आपके जाय के नीचे रहने का आओ उनको जब शिवा ने राजु को मारने की पिलैनिंग की थी ना तो इसी ने राजु को बचाइला था तब से शिवा इसके फिराक में है मौका मिलते ही यह चंदन में महग जाएगा जान बचाने के लिए यह खजूर आपके हुजूर में आयला है किदर का है कंजार वाड़ा बाई यह सच बोल रहा है पानी काम याद है यह उसी का बेटा है आपने टीम में ले ले इसको ठीक है इसको चल जा बेटा ठीक है चल बेटा चल चल ने एक दस्तोर अगर चल नहीं सकते तो रेंग ते रेना चाहिए और मोका मिलते ही शिकार को चील की तरह दबोच लो पीश दस्तूर था जो उसने कलेशवर से सीखा और यह उस साल की बात है जब शंबू केरम का चेंपियन बना था केरम बोट की टेस्टिक लेवल को पार करने के बाद नेशनल सेलेक्शन में हिसा लेने के लिए शंबू को बॉम में जाना होगा उसके लिए मच्ची विबाग के मिनिस्टर श्रीमान ओशिया जी ने वादा किया है कि शंबू का सारा खर्चा वो अपनी पॉकेट से देंगे संबू को पूरा बरोसा था कि अगर वो टूर्नामेंट जीतेगा तो उसे सरकारी नोकरी जरूर मिलेगी पन जब भी नोकरी मिलने का मोगा आता उसके सामने एक नई मुसीबत खड़ी हो जाती तो एक काम कर तू इधर से उटके कोपची में बैट जा इधर से टीवी अच्छा दिखेगा आजा दिख रहा है ना अब तो और भी नहीं दिख रहा है ए दिदी के पास बैट नहीं तो दिदी गुस्सा हो जाएगी तेरी भी कमर पकड़े इससे पहले तू हट जा ए गोट्या मेरी गोदी में आजा चल कल आपन बंबई जारे ला है सुका सुका भेजेगी क्या पुनको तो तू क्या चाहता है मैं क्या करूँ आपन के बदन पर नाकुन से खरूच डलना यहां खरूच अपना हाथ अठाना, आप उनको गुद्गुदी हो रही है खाली रखने पर गुद्गुदी हो रही है पीछे बिलकुल मत देख, आगे देख बहुत चर्वी चड़ गही लिए पहले काई को नॉटंगी कर रही ली थी लड़की सरमीली होती है तो उतारू क्या है कुछ भी तो नहीं, उसको दमा होड़े लगा तो नहीं कर दो, आपने इसको डिरॉप कर गया दे लेगे जा क्या हो गया सबके सामने अप उनका इंसलेट हो गया यह लाइट जनने से पले अपन हड़ गया था यह खजुए इदर लेना मासी यह चल तू निकल पिक्चर देखते देखते सीन में चुतर गया तू अभे मासूम बच्ची है वो बंदाम काईको कर रहा है उसको उसको उसके साथ आईसी दोस्ती रग जैसे फूलर काटी की होती है चल निकल शिवा भाई वह आपको नाकाई को बुली क्या बुलेगा आजकल की लड़कियों को चिछोरे लड़ेच पसंदाते देखना शादी से पहले चिलो का थलाख होई गया रोमत आजा उसने अप उनके बारे में बोला ना कि अरे उसको शादी में जाने जाने अशलिए आप उनका जूता मांग रहा था तुछल आज़ा क्या हुआ अरे सच में जूता मांग रहा था तू आप उनको चूरन की गोली देरा आपन पर तरस्ट नहीं है अरे बत्ती जल्दी आपन अलग हो गया और देखा भी तो आप देखें कि सहरेल है अरे थापो इन लोग थे हां यह इज थे तो दो दिन से आपन तो अपन तुरी जलक नहीं देखा क्या हुआ तु बूर्खा पहने लगी यह क्या तू इदर लोगों और तू दो दिन से लिली काईको नहीए है तूने अपन का मुंक काला कर दिया है मश् को नहीं मां कहती है तेरी टीचर का क्यारेक्टर थोड़ा डीला है अगर तुससे पढ़ाई करेंगी तो तेरा भी क्यारेक्टर डीला हो जाएगा ठीक है निकल यह बात अप उनके घर तक पॉंच गई है अप उनसे दूर रहे वरना मेरा बापु लारी चढ़ा देगा यह ज उनको लगता है तेरे प्यार की गाड़ी से कूदना पड़ेगा पद्मा बदनाम हो गई पता है कल क्या हुआ यह पद्दू अपन सुना तेरे को फिल्मों को बहुत शौक है है तो क्या करेगा अब यहां गरीब की जोपड़ी में अपन रंगीन फिल्में दिखाएगा यह लेकिन गाने हीट थे कौन था वो वही जिसे देखके लगता है कि कोईले की खान से निकला है अच्छा तेरा मतलब कलेश वर क्या हाँ वाइच क्या हुआ किसी ने तेरे को चमाट मारा गया कुछ नहीं हुआ तू यहां क्या कर रहा है जाके पतंग उड़ा तू बता रही चेड रहा था जब मेरी सिफार इसने के कुंदन का लेश वर के पास गया तो उसमें उसकी रूई की तरह धुनाई कर दी अबे कुछ देखा तो नहीं ना खजुए पद्दू के साथ पपी शपी कर रहा है हां यह पपी करके कैसे लगता है बोलना तूने आप उनकी छावी के साथ मसकरीगी और आप उनके साली को मारा भी देख खजुए जब भी कोई बुजरु का आदमी धुलाई करे ना तो द दिल पे नहीं लेने का देख बच्ची अपुन तेरा एडलर भी रादर है बच्पन में जब तु गुदिडी पे सुसू करता था तो माँ एक कनपट देती थी भूल गया और बाप क्या करता था गली में डॉगी माफिक दोड़ा दोड़ा के मारता था कभी बुरा माना वै अगर दुबारा दिखा तो काट के शार्क के मूं में डाल दूगा ब्लोर चलेगा तोड़ जाएगा और आपको दम की दे रहा है अगर दुबारा इदर आया तो पद्दो के हाथ पे अपने नाम का टाइटू बन वहूंगा अभे वो तो आज पेट साफ है इसलिए अप उनको जास्ते गुस्सा नहीं आया बाजू-बाजू सजा वरना कल के अखबार में आ जाएगा जीजू अप उनको तो लगा तो उस हो जाएगी इसी बात कर रहें बेटा संभू तू अपनी मा का अकेला चीरा गया नाशा उतरते ही वो सब भूल जाएंगा ऐसा नहीं हुआ तो तो क्या मारेंगा उसका गेम बजा देंगा देख बेटा बहुत भारी पड़ेंगा तेरे को तफलिक में आ जाएगा तू अप लफड़ा सुलट गया ना अब पदमा को कोई प्रोब्लम नी होगी ना कर वे से अपन पदमा को मेहन दी ख्लास के लिए भेजेगा तक है कुछ था किया हुआ है तू इधरा आगे खड़ा हो जा प्रकाए को अना कि अभाई अपन को बहुत चड़के लिए अपन जा रहा है अपन लोग फिर से उसके बास जारहे ले वो कल्लू बात कम करता मारता जादा है अब उन तो बोलता है वापस घर चलते हैं पिछली बार आप उन लोग खाली आद गए थे ना इसलिए वो आप उनको धुरुआ समझ रहा था लेकिन इस बार आप उन लोग के पास भी चप्टी है काट डालेंगे उसको अब उनका तो चक्कु बारबर सरक रहे ला है तूने क्या सल्लो टेप से चिपका ला है अब यह तेरा मूबे चिंगम पट्टी लगा अब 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 आपने बीवी को भी जोड़ूगा उसका बेवड़े दोस्तों के समने बात नहीं करेंगे वरना पोपट हो जाएगा आप उनलोग का वो लोग जैसी टून होके निकलेंगे ना तो आप उनलोग जाएगे अबरीका की बिश्की और नहीं घर जाना है आज बीवी का बढ़ दर रहना कि बुलट के सब कितर उलट नहीं अधा लीटर और भी पीलिया ना तब भी घर चला जाएगा भाई बाई एक मिनिट कुछ बात करने का है आज बड़ी मुश्किल से चड़ी है तू तारने के लिए आगया उसको छेड़ना बन करो तुमारे ही लागी कि अब ही तो आप उनका हग बनता है बाहर के लोग आके छेड़ेंगे अच्छा लगेगा आप उनका तुमसे यह रिउकेस्ट है और कोई होकुम अरे कुंदत आप उनके अंदर का सोया वह राक्षस जा गया है हम लोग अपको टपकाने के लिए नहीं आएले बस बात करने के लिए आएले तो चप्टी लेके कहा है को आए था अप उन्बो घुसाएगा तू हाँ गुसाएगा एक कुंदन दुचा एक कुंदन लफड़ा में मत पाड़ तू निकाल यांसे आज तो गया तू आई माफ अपको ने जाएगा तू भी साथ चल अपको ने जाएगा तू भी साथ चल मंदले भाई उन्लों को मत बुलाओ भाई आप तूम को दवा खाना लेचागा अब पर फोगरण ने लाए चाह तूम को जो अब खाना यार गाली फोगरण बजाने लाए तरह देखे आया यार कुछ तो लोचा है बाग अब भाग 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 पाग पाग अब वो उदर दिख रहा है वो बोर्ट हाँ वो बट बड़ा है जबाँ हाँ क्या हो तेरे को है जाकुमारा उन लोग ने भाई को जाकुमारा है पकड़ों से और बचका जाने नहीं चाहिए जेख जेख कर च मगारा है चना है जेख लोर्ण के जेख बोर्ण टर दिख तेरेवाँ कपड़ा बदा ले चल लोग वाडी लाल का गेम बजाए ले थे ना कहीं आप कभी वाइसे गेम नहीं हो जाए वो अलग मेटर था रहे बेल लेकर निकल लो बाई अगर यह जिलर थोड़ा घुस खा के मेरे पुराने केस खतम कर दे तो मेरे को पाल्टिटीटीटीटीटीटी में जगा मिल जाएंगी कब तक इदर ही दुबह के बढ़े रेंगम है बाहर निकल के मेरे को अपना फूचर भी देखने का है कईसे भी करके वो लोग के साथ कॉम्परमाइज करने का है और जिंदगी को आगे बढ़ाने का है आप उन तो बोलता है वो नेता जी से बात करक को काना खाय चुटे खाया भाई अपने बिलोग में के बहुत अच्छे खिलाडी लोग है दूसरे बिलोग में भी के एक सेक नगीन है अगर आपकी सरपंची में क्यारम का टूर्नामेंट हो जाए तो एदर जानके लाले पड़े ले और तेरको केरम टूर्नेमेंट की पड अगर आप इधर काईदी लोग के बीच एक करम को अच्छा रहेगा इधर हमारे भी लोग में बहुत अच्छे-च्छे के ने वाले है सब और दूसरे भी लोग में भी अज़ादा दिन खेलेंगे नहीं करेंगे लोचे-लपाचे नहीं होंगे तो आपकाभी टेंशन कम हो ज़िए राउन न साप एक अच्छा महौल भनेगा ठीक कर लो पहला राउंड बरक में उसके बाद क्वाटर फाइनल सेमी फाइनल और फाइनल राउंड होगा मैधान में जीतने वाला आगे जाएगा और हारने वाला बाहर जो जीतेगा वही चकले राउंड में जाएगा सामने वाला कितना भी शाणा हो हमेशा उसे हाराने के लिच खेलो आपन फुरता है अगर कितर फस जाओ तो दूसरा रास्ता खोजो ये सब एक हाना हरा ना सम्बो जीता इस रौंड का विनर है सेलिष हर इस कारेम माच का विनर है संतिल औरम माच जीता है शी Lee ने तो बच्चूं का खेले कल जो गेम खेलेगा आपन वह जभरदस्त रहेगा कल केरम में सेन्तिल के ठेड्टिक बंदे रहेंगे कुछ उखाई ने वाएंगे अपन उसका लेकिन उसके किसी भी बंदे में इतना दम नहीं है जो हमारे पिलान का सत्यनास करें कल राज का परदाफाश होएंगा अभी क्वाटर फाइनल होने जा रहे हैं चंबो और सुन्दर के बीच सर हमें ये कैरम का खेल रखना ही नहीं चाहिए था अगर कोई गड़बड हो गई तो क्या गड़बड होगी शिवा नाक मत कटाना बक्ची अगर कैरम के खेल से इनका जगड़ा खत्म हो गया तो मेडल तो मुझे मिलेगा ना पाठेल अब ओला रुण तुम लोग के ब्लॉग में एक टेपर है क्या बूल रिला है हाँ वो तुम लोग की हार खाबर लीक करे ला है ए चुप सुब्स में माल मारा है क्या अब उनको उसका नाम नहीं बता है पर सेंथिल को डपकाने का फुल प्रफ प्लान है पक की खबर है आई बुरा के लोग हत्यार लेके तुम्हारा इंतजार करे ले किधर भी मत जाओ उन लोग के पल्स हत्यार है तो क्या अपने दर छूड़ी बेन के बैठे ले बाई उड़ता भाला काय को लेने की सोच रहे ले हो गंपटी सार अपने रखवाई लाओ अपन ही नहीं जाएगा इतना इंतजार तो दिवाली का बोनस का नहीं किया उसको वो लाने तो हार का टोकर सर पर उंडेल ले इतनी जल्दी काय को है बादाम खाकर रहा है क्या दादा आ रहे है हारने को तैया रहे अवे सुखी निल पहराएंगा तेरे संदिल को वे इसको ये बिना चक्कु से भालूंगा तेरे को प्यासाब जो भी मूमे आरा रहा है बोल राए ये जाब बुलादा ता ता दो पार देखानी बादा चल तू भी राति तेरा भी हात वही से दवाता हूं भालूम पढ़ेंगा कितना दरदोता है बाई केरम खेले जारहे ले थे आप कैसे खेलेंगे तेल तो कर रहा है इधर इधरी जेल में तेरी समाधी बना दू अरे बोलाना गल्ती हो गई जान दे र राउंड एए अटरे ए रेफरे बाई ने जीत को दान में दे दिये ला है वो नहीं आ रहे है क्या हुआ भाई का अंगुठा घाय लोगे ला है क्या हुआ बच्चे कच्वय की तरह दुबग कर बैठेला है लगता है उसकी डेश्टिनी बहुत अच्छी है लोग काय को धुमे कले जाज उखारे लिए चलो अंदर चलके रसना बीते हैं पता नहीं इसको टपकाने का अगला चानस कभी मिलेगा आज केरम बोर्ड पे पावडर के जगा उसका खून डालने का मन था पर भजगिया खाबिस अपने छोक्रे लोग को वापिस बुला ले उ क्या तुम मुझे सुन रहा हूं हां बोलिये सर मैं सुन रहा हूं देखो संथिल अपने ब्लॉक में है की नहीं के चेक करता हूं सर अरे इसका गेम कोई खास नहीं है अरा डालो इसको वो क्या है ना अपना संथिल भाई इदर होता ना तो अपना च्छाती एक दम फूल के गुलगुले के माफिक हो जाता है पर आप उनका किश्मत ही खलाब है अवे लानत है ऐसी पटेली पे चेले चपाड को भेज के दुवक के वाइठे है खीच के दूंगा गुर्दे पे हलके में ले रहा है जाना आएंगे तुझी तेगा पुसी के आपन लेके आता है बहुत खत्राइब बहुत खत्राइब भाई को काई को लाया यह सिवा बगबग कर रहा था इसे लिए अपन लेका है संधिल भाई बाई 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 ठीक है सर मैं किशोर बोल रहा हूं संधिल बंडाल में पहुंच गया है बाटिल अगर वहाँ सब कुछ ठीक है तो मेरे ऑफिस में आओ मुझे कुछ जरूरी बात करनी है अर्जेंट चलो देते है प्टार्ब रहाँ झाल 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 यहां से निकल लेते भाई उनसे डर के भाग जाओं ताकि बाद में दुनिया मेरे बच्चों को ताना मारे एक बुज्दिल का बिटा जा रहे लाए शिवा यह वेलो हमारे रेता दुभाई के एक छोड़ा सा बाल भागा नहीं कर सकता हाट तेरी तो सर यहां मारा मारी शुरू हो चुकी है अब बताएं सर क्या करें सर यह संदिल अगेला है और अपन जा रहे डेड़ामते इसको बोड़ इसको ओड़ाल आज बाट लाने के इसको बार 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 यह चल चल अरे आज वोका मिलने वाला नहीं है बच्चना नहीं चाहिए यह अब यहां क्या खड़ा है पीचे से जाना अफिसर्स अगर हालात काबू में ना आएं तो मेरे ओर्डर्स हैं कि लाठी चार्ज कर देना कर्या हें यह क्या कर रेला इस ने देख लिया तरकी को मार ते जंदल को ड़क कुछ नहीं करेगा अपना उस पर ब्रोसा है तु इधर से कल्टी मार चल मैं बोल रहे हैं अशिघ्स को सच का वर्भार ने कुरून पर है तु जाना चलना शिवा तु जाके वेलू का अपना वफादरी भूरा के साथ है अस्पताल में सेंदिल से मिलने उसका साला कुमार पहुचा जिसे सेंदिल ने पुलिस बनवाया था अपने फाइदे गे लिए ए कुमार, डाक्टर कहता है मेरा मरत का हालत नाजुक है अपनको विद्वा नहीं होना है वो कह रहा कि वो चल फिर नहीं पाएगा अगर ऐसा हुआ तो अपन ट्रेन के आगे लेटकर कट जाएगी ये बहुत ही कॉंप्लिकेटेट केस है रीड की हड़ी और दिमाग में चोटाई है गिरने की वजह से सर पर भी चोटाई है इसलिए दिमाग में खून जम गया है पूरी तरह ठीक होना मुश्किल है अगर दवा के साथ साथ इन्हें कसरत भी कराई जाए तो शाहिए ठीक हो सकते है ताया जिसने भी किया ना उसको हस्या से काटना वेलो तो नहीं हो सकता उसको वारा अपुन्य मारा शिवा को तो भाई ने गिरा दिया था वो भी नहीं है फिर भाई को मारा किसने दादा को किसी ने टोपा दिया मेरी जिंदिगी भी दादा को दे दे बगवा ये शंबू जाके माल पिला इसको अपन सच नहीं बोल सकता क्योंकि तूने अपन की जान पैचाई थी एक नम्मर का दोखे बाज है तू काई को ऐसा किया तेरे को ना खाले पिले गलत फेमिली ओरे लिए ये स्टोरी सुन फिर सीजिशन लेना कलेशवर को चाकू घुसाने के बाद शम्बू और कुंदन की ऐसी फटी कि वो मदद की भीग मांगने रुद्रा के पास पहुचे तेरे दिमाग में गोपर भराय क्या किसको मालूम दा टपक जाएंगा वो हम लोग उसको खाली हुलजपट देने गएं थे कि देख भाई अगर तेरे पास हत्यार है तो आपन भी कुछ कम नहीं है उनलोंकों ने तेरी चैरा पटी तो नहीं की कंफरम नहीं है पर आपन ने शानपती दिखा कि आपना कपड़ा चेंज कर लिया था भाई अगर हम लोग थंबू हो गए ना तो आम्मा का ख्याल रखने अलो कोई नहीं रहेंगा अब क्या करेंगा तो भाई एक सलुसे ने भाई दिल पर मतले ना हम लोग के बदले तुमी जेल में चले जाओ ना भाई इतना आइसान कर दो या बोल ले ले तु अब बोया त हुआ है तो भजल भी तुई काटेगा ना एक काम कर भूरा के पास जा मैं उसको फोन मारता हूं यह प्रसांत आ क्या हुआ रहा ने दो चोक्रे भेज़े ले उनको भूरा से मिलने का है अब उन्हें भाई उपर भेज़ते हैं इस सूरी यह दो चोक्रा लोग को भाई से मि जिन्तों खार रा हैं जिन्तों कर दहर इनदा से मतार करा धान कर घया सोड़ के सकता है आपने कलेशर को नेख डबताया भाई क्या भाई आपने वेसा मुझे चंगारी कितरा तबाह कर रखा कभी कभी अपन को लगदा कि तू अपन का सोथेला भाई है तेरे नाम की वजया से अपन को कोई काम दंदावे नहीं देता एसे जिंदगे से अच्छा है का मैं जहरी ले दारूपी का मर जाओ लोग अपन से तरह इसले गाड़ी में चक्कु रखता था भाई क्या वारे अपन कुन्री वालू किसने कलेशर को तपका है क्या वारे भाई एक सिन्सटोवेल है भाई वो चोकरी कला पॉड़ा ना नइक यह अपनले चेहर इंचाल हुएं आपने कशो को मार दिया मार दिया बलू थो भाई वो चाकू से अपन ने उसको घशा दिया जैव जेकर गलेशर को मौत के समंतर ने डाल दिया कालेश्वर को तूने टपका यह यह बुरा क्या हो गया रहे तरे को थोड़ा ठंडे में लेना अब चुजा है कॉम्रे कांड यह करें और खून का छीटा मेरे भाई के खालर दागा अपना खासम खास है इधर इच मॉल्ले में रहता है केरम का चैंपियोनिप लड़का जॉल तू किसी को भी पिरा डालेगा भाई इसको टपकाने के लिए नहीं गयते सिर्फ चक को दिखा कि उसको थासाने के लिए गयते भाई ए चिकने मेरे को दुरुआ समझा क्या ओ मेरे गबरू क्या हुआ अब तेरे को तो ऐसा है कोई वफादार चूजा चाहिए ना जिस पर सेंधिल को बिल्कुल सखना हो अगर अभी तू इसकी गर्दन बचाएगा ना तो बाद में यह तरे लिए अपनी गर्दन देगा ए शिवा इन चुग्रे लों को थोड़े प यह भुरा यह मत भूल के सेंधिल अपन का दोस्त था कभी भी मना सकते हैं उसको तो और सेंधिल का जिगरी कलेशवर है सब जानते अब भी इन लड़कों को गोद में बिटा लिया ना तो सेंधिल के साथ कभी सुलानी हो पाएगे ए संभू मैं मैं मेटर संभाल लेगी पर दोस्ति नाम का सहरा संकर को पहना डाल कलेशवर के मर्डर केस में संकर को अंधर करवा और फिर अपने कनक्शन से उसको बाहर निकल वा इससे संकर के नाम का दबदबा पुरिवस्ति पिछा जाएगा लोग उससे कापेंगे तेरी तो यही खाई सेना के संकर गुंडा यहा लुक्रे, शही बोल रही ही तो, लेकिन सेंधिर फिर से लफड़ा मोल लेना आम लोग को भारी बोड़ेंगा यही चान असका तो कब से इंतजार कर रहा था? मेरे को तो यही चिंता रहती कि कब वो तिरको मारेगा हो, तुकड़े तुकड़े कर डालूंगा उसके यह बेलू, कलेशुवर का टोगरा शंकर को पिना दारूंगा जेल बेजने के लिए और पंटर लोग है ना, अपने खुन को काय को बेज रहे लिए अबे सुनना, वो बत्तीस का भाईल हो चुका है, तिर भी उखाड कुछ नहीं पाया है, उसको जिंदिवी में सेटिल करने अगर यह केस उस पे दाल दिये ना, तो बस्ती में उसके नाम का भी थोड़ा करदा औरदा उड़ेंगा ना, बात में खुटपात पे कबजा करके, कबाब पाउ की गाड़ी लगवा देंगे, और बात में शादी करके सेटिल कर देंगे, शिवा, इन दोनों को जटी के गो नया जनम दिये ला उनोंने तेर को, अभी आगे की जिन्दगी सोच्छा मच के खरच करना, अरे मनी माव, कैसा है मनी माव, अपुन भी गेंस्तर बन गया, कैसा लग रहा है, दुनिया अपुन के सामने भुग्य मापिक हल्की हो गई है, किसी को भी टपका देगा भाई, आ कि दशैया देग और इते इढ़ cinnamon, कि अघर ज्यर्या, कि व्हा भाई हम को टूड़ अपूडर की आपने मदर किया है, बच्य बच्च कि अपुने अग्या आउर डरा आ, मैंने डरा अपनेभू इंसे टर्च आठा है, क्या माना ये नद्या और ये अश्या-इब-च्र वा जीजू, जैसे आप उनकी आग का सटर बंद होता है ना, वो कलेशवर आप उनको दिखता है, आप उनको बहुत डल लग रहा है जीजू कुंदन काहिको तेरी इतनी पुक-पुक हो रहे लिए, अगर हम लोग उसको चाकू नहीं मारते तो वो आपन लोगों चाकू मारते था यह, चल रहे एए, कहा जा रहे है मही बैट पिसाब करने इसको क्यों ले जा रहे है कंपनी देने ठीक है ठीक है जल्दी कर किया क्या कर रहा बें संकर तेरे को क्या लगा कलेश्वर का मार को तो खुली सास ले बाएगा तेरी जात का अंगा मारू जा हवा भाएगा तुमको पता है मैं बच्पन से भट्टू था मैं नहीं मार सकता भाई साब संकर खुद की पिसाब पिसल के मार गया तो भाई टी बच्पन पिसल कर चल भाई की कच्छडी ने संजाना पिछट चैए अधर कुछी लेका चल ज़िका आउधर कर अधर कर अधर कर अधर कर अधर कर अधर ना तेरी अम्मा तेर से मिलना चाहती है अपन को उससे अभी नहीं मिलने का है अपने तीन दिन से बस रोहे जा रही है कुछ खाया भी नहीं हो नहीं जा कि एक बार अपनी छलक दिखा दे उसको खोश रदाएगी को कि आम उले के जाएगा उसके पास इले समाल के लेज़े जा लेके जाना इसको आजाते है भावे अगा भुरा भाई सब आपन का गलती है यह यह मारना और बचाना जो है नसा उपर वाले के आत्मे हम तो उसका भला ही चाहते थे अब उसका ठेम आ गया ओ चला गया तो खुन मज जला ए उसको लिगे जा अबुरा भाई तु मेरा जोड़े वाईस है तपलिक में याद करना जा अभी कुछ खा भी किस हो जाए उस दिन संकर की जगह संभू को मरना था लेकिन संभू को बचाने के लिए भूरा ने अपने भाई की बली चड़ा दी अब संभू भी भूरा के लिए अपनी जिंदगी की बली देने को तैयार शंभू किया कर रहा है उदर अरे नीचे से दिखने ही रहा है ना इसके लिए उपर आया है रहा है रहा है दुखेला दुखेला देखना तुझा और मस्ता अधरक वली चाय बला एकला क्यारे कुंदान किदा ठेल रहा है जीजु को ढूंड रहा हूं अगर बती कांडी आशिक बोल आशिक चालूएंगा तेरे वस्ते आपन एक मास जोपड़ा बांदेगा है जा अम्मा बुलारे लिए अम्मा को बोल दाल पका में आती है अपो नहीं जाके बोलेगा तुई जा ए क्या हुआ तरको अपनको कुछ नहीं हुआ लेकिन तेरेको बोड चर्बी अगर तुम लोग थोड़ा सपोर्ट कर दो तो आप उन क्या कर सकता है वो जेल जा रहे लाए ना अगर उसके ओपर जेल में कोई नया केस फिट हो गया तो बहुत मच मच होईंगा मैं चाहती है कि मेरा मरद लमले बने तुम मेरे मरद और भूरा का मांडवली कराओ ना उस अब उनकी बात मान ले कुंदन तेरा बाप नहीं मरें तरह को बताए क्या लोग बात का बटंगड बना रहे ले ले करेगा अगर मेरा मरद लमले बन गया ना तो मैं पूरा बस्ती का हाले ठीक कर देगी और फिर भूरा को भी उसका काला धंदा करने में तफ्लीक नहीं यह बुरा, सोच के जवाब दे, अगर समझोता कर लें तो क्या फाइदा हो वो पटेली उटेली छोड़के टिकेट लेगे फुल टाइम नेता बननी की सोच रहा है, अगर वो सक्सीस हो गया ना, तो हम लोग को भी नेतागिरी मेलेगा, फिर नोट चापेंगे अब लेने गय समझदार हो रहे हैं, तंदे से आउट होना पड़ेंगा, वो सेंथिल धोगले आदमी है, यादने के राजन के मरड़र पर क्या किया था उसने, वो तो बच गयने तो जिंदगी बार जेल में साड़ती रहते, जवान लोग को नसे का जहर बेचता है वो, हाय बद्दुआ क कमाई में बरकत नहीं होती, आइसे आदमी पर भरोसा करेंगे, वो अब फोड़ा इलाज ने किया ना तो नासर बन जाएंगा, इधर आ, सेटलमेंट होने से खुनकाराबा बंद होएगा, सब लोग चैन से जिएंगे, तू क्या चाहता है, काई का चैन, धंदे पर कबजा क कर लेंगा वो, तो क्या फिर आपन लोग में सेंथिल से बिढ़ने की ताकत है, क्या बोली तू, ताकत की बात करी तू, अब धला कहींगा, तिरे को मालम है, चोक्री लोग की दला ली करता था और उससे ठसके रहा हूं मैं, तो सेंथिल के लिए मेरे पर चिला रहा है, गब टवाना चाथा है, क्या बात करें सम्राइफ, सैंतिल ने तेरे और लेह वे लोग YO में टानने के वास्ति कि खुलाएला है, कर से मात निकल मैं पहुं आपitaire है, क्या बात करें संतिल ने अए लड़कioè ये दो निगल और नम है, सॉन or को तीन साल से यग भेक ही लूँ अका आ करना चाहते हैं तो गलत फेमिली में संतिल नहीं अम लोगा नाम लिश्मे डलवाया है वो सामने से गले मिलता और पीछे पीट पर वार करता है हम उसी का पैतरा उस पर आजमाएंगे वेलु तेरा घर तो वहां जोपड़पटी में है ना लेकिन जोपड़ी में समंदर का ता कि बेईजयती से ना आपन के सेधत पर कोई फरग नहीं पड़ने वाला क्योंकि आप उनको उसे पीरह में उसके लिए अपन काला पानी पीला पानी सब सचा छेल लेगा तू खाले कान्या दन करने का सोच अप उनको मालू में उसका शादी किसे बनाने का है अगर तुम लो ये बुड़े को बात करने की तुम है क्या अकड़े से राजे से पद्धान मंत्री हो वेसिविलर की काली है चाल काली दिल्वाली होती है तू छुपना है आपन बुड़े को बटली में उतर और तू आप चड़ारी है अर थोड़ा सोच ना ए वाई रुकना मौसी क्या कर अब अगर बाहर ने निकला तो मैं आर्मी मुलाएंगा चल निकल जाया थे एंगा इसको ने चमकाएगी मैं अरे आपन पद्मा को लेके जाएंगे तू चुपना लेकी जाएगा चल ले जाके दिखा मैं इधारी बैठाओं देखता हूं कैसे जाती है बड़ा यह जोपड अगर वो अपन के साथ बाग गई ना तो तुम्हारा नाग कान सब कुछ कट जाएगा बुढ़ो और पिर शादी के बाद कभी आप उनसे नजर नहीं मिला पाओगे नजर मिलाने के लिए तुमको गॉगल पाइना पड़ेगा आपन सही बोल रहे हैं लेकिन पहले आपन का पड़ेगा पादमा का बिड़ा है ना पिछले आच साल से यह बॉड़े का बना हुआ है बड़ा आया शादी नहीं करवाएगा बुड़ा हुड़ा है दूख यह कुंदन अरे आपन का काम तुने कर डाला यह लातों का भूते बातों से नहीं मानने वाला ए तु जयादा कर चल निगल जीजू लेकी जा इसको घर बुड़े को तो आप उन देखता है तु जल्दी से शंबू की साथ चली जा वरना तेरे बाप को यह और मारेगा जा तो निकल में संभाल लेगी जा उते गयर में डालो और मंदिर चल मंदिर काय को अरे शादी करने को और काय को इ पदमा अब दंके के चोट पर करेंगे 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 चिक ना पनाने हां हुए मुर्दे की पना रा राए कि जो इना दुकी है हस ना था संभू बाई यह तन जूरा ग। स्थिल्प ने की बात करके फिर चला गया अब उन क्या सेंटीमेंटल है न तो आप उन भी सुला करने को तयार हो गया, बाद में पता चला कि अंदर जोल जाले जेल जाने से पहले बाहे ने एंकाउंटर लिष्ट में हमों का नाम डलवा दिया दोस्ती का नाटक कर रहे ला ताकि हम लोग की शक की सुई उसके उपर न जावे अब भी अगर साम को नहीं कुछ ला तो घर में घुसके अंडा दे देगा उसको जेल में इस टपकानेगा है वो अपने छोकरों के साथ साथ नंबर ब्लॉक में पड़े ला है और कोई दूसरा वाँ फटक नहीं सकता वो बहुत छाणा है जब तक जेल में बैटा है अपने बिलॉक से बार नहीं आएगा हो लेकिन ग्यारवे ब्लॉक में हमारे छोकरों लोग फिल्डिंग लगा के बैटे कि कब वो ब्लॉक से निकले और कब उसको ठोक डाले संतिल को नरक में पार्सल करने के लिए हमारा एक आत्मी उदर होना चीह है न कोई ऐसा जिसको वो ना जानता हो और ये काम कोई हल्वा नहीं है उसका भरोसा जीतना मतलब नाक से चने चबाना है लेकिन तू कर लेगा संतिल को है ना केरम का बहुत कीड़ा है और उसको एक्सपोर्ट खिलाडी लोग बहुत पसंद है इसका गेम देखेंगा न तो जिसने केरम में जात किया न वो भी इसका भेन हो जाएंगा अपन को क्या करना होईंगा तेरे को जेल के अंदर जाके उस अपन लोग जेल में तिरे को जोट मूट का टॉर्चर करेंगे संतिल का एक खबरी अपने ब्लॉक में रहेगा इच वो खबर पहुचा देगा अपन लोग दुनिया को दिखाएंगे तो हमारा कटर दुश्मन है संतिल का खासम खास दोस्त है राजू तू उसको बाटली मे याद करेगा इस पर कि दुकुर शक भी नहीं होएंगा मेलो जाएंगी या बोलो अंदर कब जाने का है ते मान दे क्या रे लैंडी के दुले कवड़े पहिना को फक्सन है यह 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 पहिना है बाई चलता है यह जलता है संभू ने अपने जेल में पहुचने की पूरी सच्चाए छुप नहीं सकती बनावाट के उसूलों से संथिल दादा को पता चलाना भारी पड़ेंगा तिरको आई दूसरे लब्जों में तु भूरा का गुलाम बन गया है तिरेको इस्तमाल करेंगे वो लूग इधर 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 सोच सोच कि आप उनकी हट रही है कि काई को अपन भूरा के चकर में अपना जिंदगी बरबाद करेंगा तिरेको बात बुलू किया कुछ भी बोल सेंथिल दिल का अच्छा अच्छा आमी है अरे छोड़ना जीजू इन गुंडों के पास कोई दिल्विल नहीं होता जाएंगा जाओंगा जाओंगा का रट्टा मारते बैटा है इधर जाएगा अभी अब टाप पे चल रहा हूं आज की दारीक में बड़े-बड़े को टोपे पे मारता हूं मैं और मेरे को इस बुलंदी पर पहुंचाने अलको ने मालूम तू पर संथिल पे वार मारने की पेलानिंग तुम लोग की थी, कोई और भी ये काम कर सकता था, लेकिन क्रेडिट तेरो को जाता है, मेरा एक भी छोकरा सेंदिल को चूप भी नहीं पाया, मौका तो तुने चिन लिया, आप उन ठीक से वार भी नहीं पिना पाया, एह, उसको चंदन की लकड़ी में जलाता न तो और महेक जाता हो, उसकी विदाई हिरो की तरह होती हो, जगे जगे उसके श्टेच्यू बन जाते, अभी तुने उसको अपाईज बना डाला, तो सोते जाकते, खाते, पीते, हकते हमुते, वो मेरे को याद करेगा, आगे से कोई भी मेरे से आड़ा पटने से पहले दस सोचेगा कि इस से मच-मच किये तो अपनी भी आलत होगी, अपने बस काम दंदेब होते, बिल्लिंग कॉंट्राक, देशी दारू के अड़े, अपने कंट्रोल में, तो अप उनके साथ आजा, अप उन है, बेलू है, और तीसरा हिस्सा तेरा, नहीं भाई, बच्पन से अप उसको दो वक्त का घी में तला हुआ पराठा खिलाने का आउकद रखता है, जब से आप उनने संतिल को मारा, तब से आप उनका जमिर लड़ाई कर रहे हैं कि आप उनने बहुत गलत किया, बिड़ा ये केरम पे बालटी पानी दाल दे, और आप उनके साथ में आजा, भाई तेरे अंदर इतनी डेरिंग है कि तु बिना चाकू के बड़े बड़ों की पैंड गीली कर दे वे, भाई ये गुंडा कर दे और बटिली में कुछ नहीं रखा है, चलता है आपन, दिन गुजरने लगे, संभू ने साधी बना ली और किलाब के बच्चों को केरम सिखाने क काम करने लगा, स्टाइगर को गन समझने का और गोटी को आतिमवादी और पॉकेट उनके लिए नरक, आग बन करके उन पर निशाना लगा के गोटी को नरक में पहुचाने का बोले तो पॉकेट में और हाथ पर पावडर लगाने का उससे पसीने नहीं आता है और ये स्ट क्यों जार रहे लिए खाते बद काई को डिस्टरब करे ला है इसको निवाला अटक गया तो ऐसे रहा तो बहुत जल्दी बनिये की दुकान खुलनी पड़ेंगी पंटर लोको देने के लिए पाड़ा आता है केबल टीवी का बीजनेस भी चल रहा है इतना पैसा काफी नह देने को तयार इच नहीं है हम लोग की गुंडागर्दी पर ग्रेंड लगेला है इस जट से मंगगा तो काई को नहीं देंगे वो आप उन एक बार बात कर के देख तेरे को पुलिस का नोकरी दिलाया तो चुपचा पुलिस गिरी कर जह मेले में पढ़ने के जरोत नहीं है आप उनकी सुनेंगे वो यह तेरे कोई कंटाप दो क्या जय संभाल अप उन लोग की बस्ती दोड़के रोड ना बने उसके लिए हम लोग कंप्लें कर रहे हैं यह जो साइन करो आप बहुत अच्छा काम कर रहें अगर रोड बना तो हम रोड पे आ जाएंगे रोड रोड करने के लिए इस पर साइन कर दो जाके शम्भू से कराले उससे ज्यादा पड़ी लिकी तू है चूशन में चलारे लिए साइन करना ला बाई किदर बटक रहें किरम कलब में बच्चे लों को सिखा रहें तेरी मां और पादमा किदे रहें क्या बाते वाई तारा चैसेसी म करने नहीं था तो कईसा पाइचानेगा बुरा और संधिल के बीच में आपन बहुत जल्दी सिलेटमेंट कराने माला है वो रोड कंट्राक्टर ने आपन से रिस्क वेट किये वल यह इच टूपिक पे आपन बात करने वाला है कोई लफडा तो नहीं होएंगा आप उनके बुरा बाई का दिल से स्वागत करने का यह एच्छा है ना आप इस तो बुरा उनके पास वह है चुड़ा यार उद्रा ठादे हो बंदो से रहा पीजे गया आथ देंदे हो जालो आंदर आप वो कंट्राक्टर को अंदर बीटा भाई सब्वा गया आजा आजा चुड़े आजा आजा पूरा जमगट लेकिला आजा तुम्धी चोल ना भाई अलेना अफ पिना लना गले में इसरे बढ़े यह बंकड़े आजा नहीं किया इसमें बोले हैं अ बुल जे आए दो भाई उपर रहे जे सब्सक्रताु करने अब आ यह उनकमरे नहीं वह अनदर बेटा ह कि अगया आगया कि या शम्भू ऐसा है बिटा एक किरपाइब बट एशम्भू ओफेजल का लड़का है ना हमीद सुना है वो तेरा बहुत खास है अहां बहुत बोलो न क्या हुआ बिटा वन रूम किछन नेते लिते पूरी जिंदिगी निकल जा जादिया अगर उसको हमारे पास मस फ्लैट है अगर वो चाहे तो मैं उसे एक फ्लैट दे सकता हूं समझा नहीं भाई अब उन समझा था ना भारी टरक का आवण जावण करने के लिए ये भाई सड़क बना रहा है वो सड़क तरी बस्ती से गुदर रही है अब सड़क पतली होने के वैसे बस्त से समझा रहा हूं ज्यादा चूचा करेगा तो दाल दूंगा कि कल हम लोगी एक मीटिंग है उसमें सरकारी लोग भी आएंगे तो उसको वहां लेकिया हम लोग मिलके उसको समझा देंगे ठीक है भाई चलता है हां ये कर पाएंगा अरे बहुत बड़ा कराड़ी है तेनी की जाज के ट्राइवर को दिखिए मस कुछ के वह चला नहीं पाएगा उसको बहुत बड़ा करुए हो गया बोले भाई कुछ नहीं खली बात हुआ और कुछ नहीं तब ठीक है ना यह बसका टांग बंग दुखेगी चल सेंतिल भाई के फिरार ही आगे लिए यह कुन्दन कुन्दन इदर आ सेंतिल भाई के हस्ती जिससे कभी हिल जाती थी बस्ती हाँ जो पाद्मों को पूल इदर से चल लेगा पदमा चल घर चल कर जा चलो मैं चल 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 चलो मैं चलो अब इसे जाने को बोल रहा है सारा सावाल इदर ही पूछे की चल ना अब ही चलते हैं बाहर है यह शंबू हरे इधर के से यह पकड़ भाई वो रुद्रा भाई ने बुला है तो भी तो वहीं का है सेंटल भाई भी आए ले हैं तेरी औरत है हाँ नमस्ते आप आई से मिलाता हूँ आहाँ तू इधर इचुरक आज कल भाई बहुत दुखी रहते हैं सिर्फ केराम की बात पही थे हैं के तेर को देखके खुस हो जाएंगे वाई देखो निवा दिदार को को ना है गुदी देखो ना है थी नमस्ते भाई शंबू आप शड़े बैट इसा को ड़े वास दे लिया जा जब बाय अनुको को पोलके आए अ बाए अच अब बैट आप अब आब इस भी कराम, कराम खेलता है? आहा, खेलता है ना मेरे को देख, खेल नहीं पाता गटी जाती ही नहीं मेरे से अचहहँ अबी मेरा आदा बादी छुटी भे लख लखवा तो खेल और नाम कमा कोई तंखरे तो बलना पुन खो पाडी आधा कम करता पन वट्पूरा पूट अलगा लिये चलो आधा थूसने चलो ए बैलु जा खाना का ले यह बंद आधा है क्या रहा है बैए यह जा खुड़राया पे यह आध मेरे निता खुशी नमा पूल जा लूगा शुटराया थेर को अधा तेर को अधा गर्मी कम इटा तू अंडे में आभी चल बाइट बाइट उधर बाइट उधर बाइट उधर उधर बाइट जिसकी दाहार से शेर भी काम जाता था आज वो भीगी बिल्ली बने बैठा है सब तेरी वज़े से वा है ए मारिया जो हुआ उसको बतकिसमती समझ के भूल जाना खुसी के मेरा मरद हंडिकाप हो गया है मैं एक कैसे बूलेगी महिला मंडाल जल्दी जल्दी आजाओ चलो पेट पूझा करो चलो अरे क्या कर रहा है बैटके ये शिवा उटना बाभी को बैटने दे इदर बैट बैटो बाभी बैटो मेरी बास सुनो अगर तुम दोनों मिल जाओ तो मेरा काम आसान हो जाएगा और बस एक पार ये रोड बन जाए उसके बाद मैं तुम दोनों को एक अच्छी डील देने का वाइदा करता हूं अपने को प्रोबलम नहीं है अपन करमपो माइस के लिए रेडी है तुम लोग को हरी हरी सूज रहे मेरा मरद अपाहिज ये बाद तेरे जीने के लिए काफी है ऐसी जिन्दकी से तो मरना अच्छा देखिए उस चाले सेकर जमीन की कीमत रोड बनते ही पूरे सौ करोड पहुच जाएगी थोड़ा सा कंप्रोमाइस करेंगे तो हरे एक को पांच करोड मिल जाएंगे ये लोग ना इधर लड़ने करने को क्या मालूं कि तेरे पती को किसने गोशेडा है ए कुछ भी मत बोल आप उन उदर इस था अरुन ने आप उनको फोन पे बताया था कि तुम लोग का एक खासम खास आदमी आप उनके ब्लॉक में है अरुन कुछ और बता था उससे पहले तुम लोगों ने उसको टप हो जाए सही बोल रही है न मैं अपनको इंसाफ मांगता है अगर ये लोग इतना बोल रहे हैं तो तुम मान क्यों नहीं जाते अगर परिशानी क्या है सिर्फ उसका नाम ही तो बताना है और पता है इसके बदले में हरे के खाते में पांच करोड दिखाई देंगे अरे इतन परिशानी मारी है वो उसाथ में के बिना कॉंप्रमाइज नहीं होगा इसको हवाले कर दे वरना सबको कर दूंगा या वेलू तुरू तुरू मैं बदा नहीं आराम से जादा आवाद नहीं मैंने इस मीटिंग के लिए कितनी मेहनत की सारी मेहनत बेकार हो गए अगर ऐसा ह कालडी अपड़ा तेरिच बजा से ओरेल यह सब क्या मगजमारी चल रहे है बताते हैं अपने भूरा का साथ देगे सही किया कि गलत आप उनको पता नहीं जब उन्होंने हमलावर का नाम पूझा तो भूरा कान में तील डालके बाइट आता है डर लगता है कहीं उसने आप सिर्फ एकीच दार था, राजन. पोरिन से श्मगल किया हुआ माल यही तेज चलने वाली नावों से किनारे तक आता था, जिसे राजन मार्केट में लाकर बेशता था. और वो माल होता था टीवी, पोरिन की सिग्रेट, पोरिन की दारू, जूते, जीन्स. अरे क्या भटक गेल है क्या? राजन, नेता जी ने बुला आया है. बुरा, तु सारा माल गोडावन में रखवा दे. ठीक है. दुत्रा, तु पुलिस्टेशन में जाके रमेश से मिल. आओ. कंचे के बजाए क्यारम बूड खेलेगा, तो फायदे में रहेगा. यह आपके हाथ में क्या है? बाई ने कुले रहे, दूर का जीच पास में आ जाता है. अब उनको भी दिखाओ ना. इसमें जाकेगा. हाँ, बाई. ले पकड़. ए राजन. नेता जी, नुस्कार. आजा, उपर आजा. आरे लाए, आरे लाए. सीडी पे कोटालादी लगाए रहे. नेता जी, बोलो ना, काय को याद किया. और, तो तब ठीक चल रहा है ना? युरुपाय आपकी. पहली बार इतना बड़ा श्मल्किंग किया. तु हमार का युप. युरू मिदके लिए. युरू पांस में, भणला बनाले और आखर ॅरायक Key Board. धे नेता जी, यब तक समंदर के खारा पानी का हमानी लेगता अरे पहा आजम दोनो. क्या है ना? अपन यह उदर रहने से शुट क्यार रख सकता अपन के मर्जी के बिना कोई आंदर नहीं आ सकता ना वह इन है रहा था रहा था कि यह अरे यह संतिल है आप उनका ही पंटर है नेता जी अना बस्ती कही है तू कुमार सुपामी का बेटा है इसा अपने बाफ की नाग पाई है यह अब उनके लड़के लोग में सब में सार पाई है अबेट अरे ठीक ने ने अरे शर्मा क्या रहा है यह बहुत बोलो न ऐसा है अगले साल बाहर की कुछ कंपनिया यहां फैक्ट्री लगाना चाहिए आपके लिए ग्लाज बनाओ आप बोले तो ठीक है पहले सुन तो ले मैं क्या कह रहा था है यह जो अपना मरीना भीच के पास बस्तियां है वहां से लोगों को हटाना पड़ेगा क्योंकि वहीं पर तो लगेंगी ना फैक्ट्री लगेगी लोगों को काम विलेगा अप उनके बस्ति के जो लोग है वो किदर को जाएंगे अरे कमाल करता है हाइवे के किनारे हाउसिंग बोर्ड में अरे पक्की दस भाई दस की खोली बना के देंगे कॉमन टालेट के साथ और शेर से बाहर पाल्टी की मीटिंग है उसमें तू मेरा साथ देना अब हमारी सारी मुसीबतें खतम होने वाली हैं क्या है ना कि तुम्हारी तकलीब उस्ते देखी नहीं जाती तो मैंने क्या किया मैंने बहुत सारा प्रेशर डाल अप सरकार पे हैं तो उन्होंने का कि ठीक है भई इनको अच्छा मकान बनाके बड़ी-बड़ी खोलियां दे दो वो भी फ्री में और बसा दो इन गरीब मच्वारों को वहाँ पर अब रोट के किनारे घर रहेगा तो कहीं भी अगर जाना है तो फटाक से रिक्सा मिल जाएगा क्या कहते है आपर मेंट हमारे घर के लिए फ्री में पैसे क्यों देगी इसके बीचे जरूर उनका कोई लाले चोईंगा अरे सरकार तुमसे कोई रिटन गिफ्ट नहीं चाहती वो तो बस इतना चाहती है कि मेरे जरीए तुम गरीबों का भला हो चलो तुमारी बात अपन माल लेते हैं अपन लोग तो मचे रहे हैं समंदर से दूर गए तो नंगा नहाएगा क्या निचोड़ेगा क्या अला भाई, इसमें कोई जोल जाल होता, तो राजन मेरे साथ क्यों होता, अगर आप लोगों को कोई भी शंका है, तो आप राजन से बात करेंगे, हम लोगों का देवता है वो, उसकी बाद हमारे लिए प्रसाद की तरह है तो लो भाई प्रसाद लो राजन जरा समझाओ विटा इनको अरे वो पंकाफास का जरा इंटा जरा वह गलत मत समझेंगा अप उन हमेशा आपके साथ खड़ा रहा पर इस बार आपका साथ नहीं दे पाएगा अपने लोग को दुखा नहीं दे सकता अरे लोटंदास तु तो नेता बना फिरता है ना तेरी जानकारी में भी है कि मिटिंग किसले हो रहे लिए ये राजन ज़रा अल्लू बोल अरे इनसे पूछ तो सही कि हमारी जमीन पे क्या ताम जाम करेंगे समंदर के किनारे हम साथ फिट चौड़ी सड़क बनाएंगे और साथ में एक आइस फेक्ट्री भी बोले तो बनाने के बाद बेची डालोगे ना ने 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 हम लोग टेंडर निकालेंगे न अब एट टेंडर बोलके कर दिया ना जोल बनाया है तो सबको एक नजर से देख हमने ने नेता बनाया अगर कुर्सी पर बिठा सकते हैं तो कुर्सी से उतार भी सकते हैं हम लोग बस्ती नहीं खाली करेंगे तेरे को जो खाड़ना हो खाड़ नेता जी के खिलाव पोलता है राजन बोल नेता जी इन लोगी तरह भाड़े कर लाया टट्टू नहीं अपन लोचा किया ना तो लपाचा करड़ा लेगा काट तरह लेगा चल निकाल राजन अन्ना हम लोग दिन बर बच्चा लोग के साथ घर में अकेला रहता है और चूला फुक कर खाना बनाता है अगर उन लोग पोलिस को लेकर आएगा और घर से निकालेगा तो सब कुछ ठीक टाक होने तक हम लोग स्मल्किंग नहीं करेगा दिन रात बस्ती में इच र खाना कमाना तो जिंदेगी पर चलता ही रहेगा यही टेम है अपने लोगों के मदद करने का आज आम इनलों का साथ देंगे अगर कल को तो इलेक्शन में खड़ावा तो जीत भी सकता बेटा तो मालू में मेरे को तुमको मंगते है तो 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 बस्ती समालो स्मल्किंग अरे भाई दिन में चान कितर निकला मा कसम इसके होसन से बस्ती में अंगार लग जाएगी अरे है संतिल इतरा अरे अरे चोटे क्यों आप उनको यसा लग रहा है कि वो गज्रा पार्टी आप उनको लाइन देरी तरह देख के बता सही कह रहा हो आप कोई टुकुर टुकु मारो बेटा रुद्रा आज से इसको भाभी बोलना सुरू कर दे तू इसको उठाके मंडब में बिठा दे वो जो लाद उपट्टा ओड़के बैटा है वो अप उनके चीजाची है उदर सर्बत देला उदर बटा अब उनके लिए पानी सही है तू पील अब ये तेरी जिम समुंदर देखता हो ना तो बहुत अच्छा लगता है मेरे को मन करता है इसमें गोता लगा दो अरे तो टेंसन मतले तेरी आखे भी समुंदर जैसी है अगर किसी दिर इसमें गोता लगा के गुम हो गया तो तफलिक तो नहीं होगी ना चलेगा सही कह रहे है ना अब ही कैस आप निकल जो हम लोग संबाल लेंगे वो घर के तलाश ही करें दादा आपने चोक्रे लोग को बटा दे दर से वह लोग पहले ही निकल गए दादा पचार जोबड़ियों के बारे में मत सोचो सरकार कानून के हिसाथ से चलती है अगर किसी को कोई भी अप्जेक्शन है तो उने कंड्रोल करो और अगर फिर भी नमाने तो उने अरेस्ट कर लो यह बस्ती कि आप लोग को वाट लगाने लिए राजन येस यहां पर हालात है कोई गड़बड हुई तो हम संभाल लें नेतानर रपड दिखाये लाए कि इधर लखली शराब बनता है इसलिए बस्ती तोड़ने को आई ले इस बस्ती में सिर्फ अपन सराब बेशता है बनता है तो आप उनको सूली बचड़ा दे खुसी-खुसी चड़ जाएगा प वो पुलिस AC DC कुछ नहीं देखे कि नंगा करके भगाएगी तुम लोग कि इधर से क्या बोला तुने नंगा करेगी नंगा करेगी नंगा करेगी नंगा करेगी तम इने मुझे सिकारी की कोशिश कर रहे है जल दिखा किता नदा में एक छोटी से बुलेट से आदमी उलड़ जाता है हलके में रहे था पुनको रमेश सर्कारी फौजी को लेंगे निकल ले वर्नावस्ति वाले जाए ले लेंगे पुले को मारेगा तो लफड़े में आ जाएगा जाएगा जाता हैगे फिर आओं लुग जारे लिए चलो सब मामो की वर्दी उतारो समंदर में ले चल तेरी तो अब तक तुम्हारा पाला घूसखोर पुलीस वालों से पड़ा है लेकिन मेरे लिए ये वर्दी एक जुनून है जो पुलीस ने मुझे फर्ज निभाने के लिए दी है मेरी ये बात याद रखना चाहे जितने मी साल क्य इसके बदले क्या को इधरी समंदर में बुझा डालते हैं ना अब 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 मत बुझा सरकार पर प्रेसर डालने काम आएगा ये यादव चल उसके बाले के चल रहे और ते चलाना भाग जाएगा वो ए राजन लगर रीचे डाल दे रहे सरकार तेरी मांगे जानना चाहती है राजन खुशी मना सरकार तेरी बात पानने को तयार है अरे अब ही जल्दी से बोल डाल जो तेरे मन में है उस वर्दी वाले के साथ कुछ मत करना अब तुम की चमचा केरी करते हो तल्वे चाटते हो उनके अगर जहाज बरके सोना देगा तो भी अब उन भिखने वाला नहीं है अब उनको लिख के दे कि बस्ती का बाल भी बाका नहीं करेगा और ऐसा नहीं हुआ तो यह पूलिस वाला वेल मशिली के साथ कुष्टी करेगा यह बह कोई को अब भी याद है कि कैसे राजन ने पुलिस को वटा दिया था और अब उनकी बस्ती को खाली होने से बचा लिया तो अब अब उन लोग की बस्ती में कोई भी सरकारी चोर घुसेगा तो उसे खदेर डालेंगे अब हम लोग को बस्ती की उन्यति के लिए क्लब बनान मंगता है तब से राजन ने बस्ती में किसी नेता को घुसने ने दिया और ये बात सब पार्टियों को खल रहे लिए वो बस्ती में तबीच घुस सकते थे जबी राजन टपक जाए इसके लिए उसे मारने के लिए वो सही मोके की तलाश में लगे तो उसी में चंदा मामा कुछ और ही चल देला था अब आप राजा राम से समाचार सुनिए तमिल नाडू के चीफ मिनिष्टर एम जी आर का अभी अभी देहान्त हो गया है वो सत्तर साल के थे सरकारी सूचना के अनुसार एम जी आर की मोद से मुत्तू को आखिर कार वो मोका मिलीज गया पोश्टर चिपका डाल एक घंटे में चिपका डालेंगे देख अपन नेता जी के आखरी दर्सन के लिए जा रहे ला है इदर सबको समालना नेता जी बोल रहे हैं कि उनकी फियट में बहुत जगा है अपन लोगों को बुला रहे ले ये फियट का लालाज मत दे अपनको अब उन पैदल जाएंगा वो चलेगा देश भर के नेता उनको अपने श्रधान जली देने आ रहे हैं तमिल नाडू की जनता में जब राजन एम जी आर के लास्ट दर्सन के लिए मदराज पोचा तभी पिच्छू से नेता जी ने सेंतिल को स्मगलिंग के लिए समंदर मे पोचा उदर नेता जी ने पुलिस को खबर कर दी और राजन के कुछ पंटर लोग पुलिस की गिरफ्त में आ गए अप उनने इस वलके के लिए मना किया था था ना पहली बार राजन अपने आदमियों पर भढ़का मिनिस्टर साब आकरी सपर पे गए इसलिए सब लोग ब पुलिस अपने को ढूंट रहे लिए पकड़े काये तो पुरानी भाइल खोल के अंदर कर देंगे वो लोग तादा आप इस मेटर को सुल जाओ ना करने से पहले पूछा था जा उसी नेता के तल्वे चाट और अपनी मर्जी जे कोई भी काम नी कर सकता क्या तेरी मर्जी क अन्ना अपन नहीं गया था अपन से क्यों नाराज हो रहे ले बोलाना कल्टी समस्टेच रही है चुलू भर पानी में ढूब मरो तुम लोग अईसा नहीं है अपनी उसको चमाट मार सकता था ऑन बस्ती में उसका बहुत इज्ज्या थे अभी राजन अन्ना के बिना अपन कर अकट लेंस तुम लोग तो अन्ना ने लखा मार के बौट गलत किया बहुत चाणा है वह तक्यार करके शादी बनाया अपने लिए पकी खोली भी बना डाला हम लोग बस उसके दर के भेखा यह आप उनके ब्स्ति के चोकरे पकड़े घ़ा इसलिए अन्ना अन्ना गरमू तो आप उनका बात लिखके ले ले वो चुक्री उसको ले डूबेंगी तुम लोग खाली पिली खयाली पुलाओ मत बनाओ चलो अन्न से बात करते हैं अम लोग उदर नहीं जाएंगे अम लोग की उदर बेच जत्ती होगी तुदादा को लिखिया इदर अन्ना आ चोटे अं मेरो को अंदर से बहुत गबराठ हुरी है तु अभी मज जा अप उनको शोक्रे लोग जरा नाराज है समझाना पड़ेगा उनको अप उन्हें सबके सामने उनलों को मारा ना होटेलों मैठे सब लोग अप उन जाता है समझाता है अप उन अपने बस्ती वालों के लिए आपन लगाते हैं नमस्ते भाई है सिंदिल क्या कर रिला चोटे उन पर बात कर रहा हूं भाई एक अलेश्वर अंदर चल इदर मच्छर बहुत है आप पुन इदर इस ठीक है ए बुरा आद आद क्या है सब यह हम लोगा नहीं है हम लोग तो अभी यह साफी मानने बुल लो तुम लोग अपन से नाराज है क्या चार लफा और मारते चलता था ना उन सब के सामने मारा वह अच्छा नहीं लगा थिंदल अपन बाहर वालों पर हाथ उठा सकता है क्या तुम लोग अपने ओ रहे हैं अपन लोग कब से समल्गिंग कर रहे हैं लेकिन पुलिस ने कभी अपने केरिबान पर हाथ नहीं डाला, अपन लोग खुद से पुलिस को अपना माल पकडवाते थे, फिर हम लोग अपना मंचा केस बनवा कर आदमी को पिच्छू के गेट से निकल वा लेते थे, इसको बोलते है सिटिंग, अपन लोग जो काम कर रहे हैं उससे बस्ती पर के दे, अगर आपन तुम लोग को कोपचे मेरे जाके मारता, तो बस्ती वालों को कैसे पता लगता कि आपन तुम लोग से नाराज नहीं है, चिचा, एक सोड़ा दे न, नहीं है, खतम हो गया, उन लोग को बहुत चड़गे लिए, तो उन लोग को समाल में सोड़ा लेकर अभी जो लोग समलकिंग में अंदर गये ले, उन लोग को लोकप से निकाल ले में थोड़ा टेम लेगेगा, तब तक इस बस्ती में हीरो माफे घूमतेयों में मत दिखना, इससे जो लोग अंदर गये ले, उनकी फैलमी पे बैड इंप्रसन पड़े गारे, रमे से बात हो इसा निये दादा, तो फिर कैसा है रहे, अमोग तो आपके चेले चापड़े दादा, तो फिर काय को टेंसल लेता है, आपके किजारे पे सब कुछ लूटा देवे, तेख वेलू, तू इस भी तारू मत किया करना है, तो इबर खराब हो गया तो क्या करेगा, ट्रेंस्पल पुरा आप उनको ऐसा मोगा ने मिलेगा, वो इतना अच्छा आदमी है, आपको मारने का उसको, जैसा आपन लोग ने सोचा ता, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, वो वाइस सच है, जो आपने सोचा वइच करेंगा, अगे, उसका गेम बजाए ना, तो हम लोग तपलिक में आ उसको मारने का पिलान बनाया हम लोग, उसको बनक लगी तो गार देगा आमको, जैसे बनक लगी, अरे उत्रा ने पता होगा ना, वो फोलता यारी, गर क्या आईला है, अपनको ठपकाईगा, ए संते, आणना, आज आरे, वो वेलू उल्टी कर रहे लाए, अब उन आवे क् तफलिक मकतवर, आपन समाल लेंगे इदा, अरे तफलिक कैसे रहे बाबा, अंतिल, यह गलत है, अभी बोड़ा उसका गंजर चिपका है, देख लिया तो, देखने ते, फिर तो आज उसका गेम पका है, मेरे को बोड़ ड़ लग रहे यार, इसके लिए बोलता हू, उसको तुम लोगो को जो करना है, वो करो, भूरा, तुम लोगो को जो करना है, वो करो, भूरा, शिदिल, तेरी खामोशी से मुझे डर लग रहे बाई, क्या करेंगा, उस्ते टोपा देतिया ना, अभी आपन कोई कुछ तेगलम लगाना पड़ेगा, अभी अच्छी रड़की आपकी लेविल तक पोँच जाओंगा, अरे अभी भी उल्टी हो रही ली क्या, अभी पहले सहरा मैं, भूरा, तू पॉलिटिस जॉइन करेंगा, क्यारे, नहीं दादा, नेता गिरी काम अपने समझ में इना, चेंदेल, तू पॉलिटिस जॉइन कर, पक्का बोलता है, ओ, तू पर तक जाएगा तू, लेकिन वो नेता का पीशा चोड़ दे, वो आदमी हमलों को ले डूबेगा, मार्केट में अलग-अलग तरिके के हवायरे, लेकिन अपने लिख के देता है, कि एम जी आर की गद्दी पे जैल अलिदा ही आएगी, एवार अम्मा आ आगई नहीं आप उनके वारे नहीं, देखने ना तू, रामा विरप्पन और दूसरे पुराने चावल भी है ना, अरे वो लोग बुढ़े हो गया लेकिन दादा वुराना चावल पकने पे महकेगा, ये बुढ़े लोग से पॉलिटिस का कारवार नहीं चलेगा, पॉलिटिस में कोई अपनी सेथ पर फरक नहीं पढ़ने वाला, अपो लोग का समल्के का धंदा चलता रहा है बास, अंदर की बात ये के MGR अभी तक मरा ही नहीं है, तूने यासोसा चोड़ रहा है, उसके कलाई की गड़ी देख्या है, उसमें बहुत भारी सेटिंग है, जब तक दिल की अभी तक चल रही है, तूने देखा क्या, अपने छुक्रे लोग ने उसकी गड़ी की आवाज सुने टिक टिक टिक, एम जी रिये चेकिंग कर रहा है, एकम भागी बंगर रहे है, और कौन अभदार रहा है, और आपको मुला पिछाना, तो कल पर्सू का पेपर पढ़ ले सामान की धर से आये ले, तुम लोग ने मंत्र से आप उनको मारने की सुपारी लिये क्या, चंद्रा अप उनको बोल रही थी उधर नहीं जाने का, लेकर अप उनने सुनी नहीं, ये दिन देखना पड़ेगा अप उनने सपने में नहीं सोचा था, ये अधियान डिकान रह ये संद्र, याठी आप तुने, हम लोग नहीं डिसाइट केता, नहीं मारेंगे इसको, अब कर नहीं बारते तो ये मारते तो ये मारते ता, इससे बारता कोई, हत्यारी नहीं ये उनने बहुत पड़ी गंते किया है, ये बार नहीं, आपना पिलान नहीं दादा, मिस्टेक आपने तो युग खेली वोटुूरूर। यह के लिए नंगो नहीं कुला था। अरुष्ट्र अरुच्छॉ शुरूर। यह पाद दॉन्मे ले इन यहां सब करदेख May इस लोगोनों तब आपने कश सबुद में बार का लिए। नहीं तरह को मेरी कस्षाम है, शुरूर। चंद्रा को मत बोलना, इस लोगों ने अपनको मारा, नुद्रा चल यांसे, वेलो, वेलो, छोला, वेलो, चल, मैं तेरे सुझा रहे हैं, आप उनके बाद ये निता लोग तेरे को टू-सुपेपर के तरह इस्तिमाल करके फेट देंगे, बच्चा है बेटा तू, अपन तेर अपने के दादा में उन्यायार खुजा। अपने के दादा को पुसरे श्वेहना हो गया। क्यों आरे वापने बोला जोड़के चलाएगे तुने बोला तो उसको वापस लेकर आएगा मैंना काम होगे कारे आज और लाज यृव बाड़के चलेंगे के लापस्तिक चलाएगा थे रस्ताचा चलाएगा इसा इसा इसान दुछेट थे भाई जाल जाएगा पावे बाए कि बोड़ी आगे लिए दिधार करना हुआ है प्रेज़ियन में प्रेज़ प्रेज त चैनल है यह बाभी कुछ बोलना तू बात नहीं कर रही है तो ऐसा लग रहे है अपने सीने में कोई कुपती से वार कर रहे हैं यह बाभी रूट गई रहे है यह बाभी बाभी आपको चोड़के चला गया है लेकिन अपु तेरा के अल रखेगा अपाभी तेक्ना वादी पुरा लाइं पारा है चेरे पर चेरे का में बेगाड़ दिया हैं लोगहां दूखें हो याजो पाई Öyle। अरह भाई अ कहां कि लोगह अरह आपाई अरह भाई साथ जनम तक साथ रहने वाला था पिर काई को चला गया अब मैं क्या करेगी किसके साहरे जीएगी बोल ला जानू बोल ला जवाब दे मेरे को कि अब मेरा बागवार चंदरा राजन अच्छा आदमी था उसके हत्यारे को मैं छोड़ेगा नहीं मेरेको अपना भाई मानने का तेरे को कुछ भी मंगता है पिरे को बोलने का कि आप कि आप कि आप कि आप कि आप कि चंद्रा थोड़ा रो ले दिल में भर के मत रखना मैं अभी नहीं रोएगी मेरे मरत को जिसने मारा है वो अभी भी जिन्दा है और खुस है कि दादा दादा बोल के सब ने इसकी पीट में छूरा भोग डाला ए जानू मेरे को तेरी सोगंद है जब तक मैं तेरे एक एक दुसमन का खोन नहीं बहा देती तब तक मैं अपने आँख से टेसू नहीं बहने देगी जवान होते संबू पर राजन का असर इतना था कि वो राजन जैसा इच बनना चाहता था उसके बाद राजन की मोत का सदमा संबू के दिमाग से कभी नी उद्रा राजन की मोत के बाद बस्ती के लोग अपने आपको अनात समझने लगे हम सर्कार की तरफ से आपकी फरियात सुनने आये हैं हमीद ने court से stay order ले लिया है कि रोड नहीं बने देखे ये केंदर सरकार की scheme है और इसका फाइदा आप सब लोगों को मिलेगा क्या फाइदा मिलेगा आपकी बस्ती से कुछ लोगों को सरकार की तरफ से नौकरी मिलेगी अच्छा इसका मतलब आप हमारा काम चीन के हमें वो काम देंगे जो हम नहीं जाते तू कब चुप बैट अबे तू बैंक में करम चारी है बाकी सबकी तो बेरोसगारी चैना देखो तेरा दोस शंबू पीछे बैठेला है उसके हाथ में कलम नी था इस ट्राइकर ता तो केरम का चेंपियन बन गया वो पर स्ट्राइकर से जिन्दगी चलती है रोड बनेंगा तो आवन जावन का रस्ता होएंगा तो कई जाके दो पैसे कमाएंगा घर पे भी देंगा और खुद भी जियेंगा अब है तुम लोग सोचित छोटी रखेंगे तो तरक्की होएंगी कैसे इन योजनाओं की वज़ा से ही तो देश के गरीब तरक्की करेंगे हम गरीब लोग के घर तोटने से ही तरक्की होएंगी क्या सर तुम यही जूटी तसली देने को आयले है ना कि रोड बनने के बाद तुम लोग को नए घर मिल जाएंगे तो अपना-पना कम्प्लेंड वापस लेलो तो टेंडर निकालते ह्वागत हम लोग का हिज़ाजट काई को नहीं लिया अगर टेंडर के लिए मोग मना कर देते तो तुम लोग को जोल झंपदा करने के लिए मिल्ता नहीं इस फिरोड से कौन-कौन बनेगा करोड़पती और कौन-कौन बनेगा रोड़पती आप उनको पूरा किलाइमेक्स पता है मैं भी नहीं समझा डंक से एक गटर तो साफ होती नहीं और तुम लोग बसती हुजड के नहीं बसती बसाने की बात कर रहे हो हम पढ़े लिखे एजुकेड़ ओफिसर्स हैं एजुकेड़ किदर से रहे अगर तुम पढ़े लिखे लोग हम गरीब मचवारों के बारे में सोचते ना तो हमको समंदर से हटाकर हमारे पेट पे लात नहीं मारते करड़े बचपन से अपन सुनता है कि गरीब हटाओ गरीब हटाओ गरीब हो गरीब हाटी नहीं लेकिन तुम लोग के लिए बनाके जाऊंगा यह आफसर लोग को कुछ नहीं पता लेकिन तु आस्तिन का काण खजुरा है कितने में सावधा किया आम लोगों का कितनी कीमत लगाई शम्बू वो बाहर के हैं क्या एक तो हमारे फाइदे की बात कर रहा है तू बगवास कर रहा है इजट से बात कर आप उनको रोक रहे ले हो यह काम तो तुमको करना चाहिए तुम लोगों ने कि हमको बकरा समझ के रखा है कि जिदर हांको उदर चले जाएंगे बस्त टिना नहीं है ये डालोग में पहले बोल चुका ओं अच्छा तो पीछे काई को हट गए यह लोग इतने अच्छे हमको मालूमें जिसने बश्ति को वला चाहा उसी को बहली का बखरा बना कर यह लोग ने मार ढऄ दिया यह लोग को बस्ती से कोई लेना देना नहीं है आम सभर का इम्तियान मतले तो बहुत भारी पढ़ेंगा तेरो जो बस्ती का बहला चाहता है उसको दमका रहे हो ए तु बॉल में तुम लोग सठिया गए हो क्या सरकारी नौकरी मिलेगी तो अच्छे दिन आएंगे ना देखना बनकर बता ये रोट से बस्ती वालों को क्या फाइदा होएंगा अरे फाइदा पहुंचाना तो दूर की बात है तुम लोग घर और धंदा चीन रहे ले हो इलेक्शन के पहले हमारे पैर पढ़के हमसे वोटों की भीक मांगते हो और जीतने के बाद हमी को आख दिख की हुआ है आरे पटेली दिखाना है तो अमीरों को जाके दिखाओ ना गरीबों के सीने में काई को मुंग फली भूंज रहे लेओ अगर सहे मैं तुम लोग के दिल में अमारी ले सौफट कार्नर है ना तो आम लोगी जोपड़ी को डूपलेक्स बना के देदो ना जो भुरा भाई अपना बात दिल पे मत लेना आप उन आपका बेज़ित नहीं किया है बस्ति वालों से अपन का दरी नहीं कर सकता भाई लोग जब हमीद ने रोड बनाने पर स्टेल आने की बात कि तब तक आप उन समझ राता कि सरकार जो करेगी ठीक करेंगी और कुछ लोग अपने फाइदे के लिए पूरी बस्ति को उजाट रहे हैं और हम लोग ऐसा होने नहीं देगे आरे अम लोग यहां से हीलेंगे अभी नहीं अब टेम आगल है कि आपस के जगड़े खतम करके मिल जाओ और इन लोग से लड़ने का देखते हैं कि वो लोग कहां तक जाते हैं अपने दुश्मन लोग के साथ राड़ा करना अलग बात है पर संबू को अपनी पालपो उसके बड़ा केले यह ठीक नहीं गलत है अपना बच्चा है उगर एक काम कर संदेल को बता डाल के शंबू नहीं वार किया था ऐसा मत कर अवे एडी तू समझ नहीं रही है इससे ना दूसरे चोकर पे असर उसने जब के सामने मेरी बेच जती काड़ा ली तुम मेरा सोचने का बचा उसका सोच रही है भूरा तेरी बात नहीं सुना तो आप उन क्या कर सकता है मैं तेरे पास संबू का सपोर्ट करना हो का अब टेमा आगया है कि संबू मेरे मरत के कातिलों से बदला ले तेरे अंदर अभी भी बदले का कोईला सुलग रहे है भूरा से शादी के इतने साल बात भी मैं क्या तेरे को रस्ते पे पढ़ी औरत लगती है मैं राजन दादा की औरत है जब जब मैं भूरा के साथ होत यह अपने मरत की मौत का बदला लेने के लिए और तडपती है लेकिन मेरे को समझ में इचनी आ रहा था कि किस से सुरू करू और किस से खतम करू राजन की मौत के बाद भूरा को मारने के लिए मैंने छोकरी भीजे थे अगर पकड़े जाओ तो बोलना सेंथिल ने भीजा है गलती मत करना उस दिन संभू बीच में आ गया इसलिए भूरा पच गया मेरी तो खोपड़ी संभू पे फिर गई थी फिर चेनम्मा ने मेरे को एक पते की बात बताई चन्रा तेरे को जैसे लगता है वैसे होगा इच फिर सोचा मैं भूरा को पहले नहीं मारेगी सबसे लास्ट में मारेगी अगर मैं भूरा की छावनी में आ गई तो सब को आसानी से मारेगी भूरा को टपकाना तो मेरे लिए गुड़े गुड़ियों के खेलके जैसा था लेकिन अगर उसको मारती तो बाक्यों को कैसे मारत भूरा को मैं गुलाम बना के रखना चाहती थी अपनी आदाओं का इसले मैंने उसके साथ साधी का फैसला किया लेकिन भूरा और सेंथिल में पहले इच मांडवली हो चुकी थी मेरे को समझ में इच नहीं आ रहा था कि दोनों के बीच में नफरत की आग कैसे लगाऊं तब इस संबू ने कलेश्वर को टपका दिया पहले चाल की सुद्वात मैंने संकर को अंदर करवा की की पक की खबर है भूरा को लगा कि संकर और तू चेल के अंदर रहेगा तो सेंथिल कुछ नहीं कर पाएगा लेकिन मैंने ये बात लड़कों की जरिये सेंथिल तक पहुचा भूरा और वेलू भी मांडवली के लिए तयार हो गए तब इस मैं रमेश को बूली के भूरा को फोन करके बूल के संधिल ने घुज दे कर भूरा और वेलू के नाम एंकाउंटर लिस्ट में डलवाया हैं इस बात ने एकदम जहर का काम किया तब इस संधिल को टपकाने के ये भूरा ने संबू को अंदर भेजा, अब संबू इज मेरे मरत की मौत का बदला लेगा, अब मेरे को बस इतना इज देखने का है, कि संबू के रास्ते का कोई रोडा न बने, और इसी वास्ते मैं ने भूरा और वेलु के अंदर जगडा लगाया, मैंने जूटा इलजाम कि जब मैं नहीं लगा कि अगर मैं भूरा के साथ रहेगी तो कुछ नहीं कर पाएगी जानू अब में इन लोगों के साथ नहीं रह सकती मेरे को लज जाएगी आज रात में भूरा को घर खाली करने के लिए मजबूर कर डालेगी ये सब राजन की मौत का बदला लेने की कसम खा चुके हैं मेरे साथ ये लोग भी सही टैम का इंतजार कर रहे ले थे अगर सेंधिल से कुछ नहीं होता तो मैं इस काम के लिए कुमार को पीछे लगाएगी लेकिन मेरे को संबू को भूरा और वेलू से बचाने का भी है वाएगे कि अगरा जगाओं कि अंगा कि अगाओं कि अगेज़ रखिडि़ कि अगराक हुआ चकल अगेज़ कि कि अगराब रहाँ तीथ थे रिप ब्स्तपी चाप अगुछ वह गणाओ कौन दन बलब बुचा शम्भो तेरा मदद करने आयल है अगर वरोसा है तो साथ चल दो तुम मेरे साथ तलो बकी लोग इधर उखो तु इधर इच रुख हुँ हु जा तुने खुद को बुरा का दुस्मन काई को बनाया अगर कोई बस्ती वालों से पंगा लेगा ना तो आप उने एक या सो दुष्मन पाल लेगा और भुरा ये बच जानता है अगर ऐसा है तो उसने तेरे पर हमला काई को करवाया सुपारी काई को दी तेरी भुरा ने कुमार को बता दिया है कि सेंथिल पर तुने इच वार किया और तू बचेगा तभी तो बस्ती बचेगी कभी उनके दिल से पूछो जिनका घर मुल्सिपाल्टी की गाड़ी आगे तोड़ दालती है आपन तो बस अपने बस्ती वालों के लिए लड़ रेला है आप उनको अपने जान का फिकर नहीं है आपन का जान तो बस्ती में बसा हुआ है, बस्ती तूटने नहीं देगा मेरा मरत भी ऐसा इच बोलता था, क्या हुआ उसका? उसका कुर्बानी फोकट नहीं जाएंगा ये एक राजन मरा तो दूसरा राजन बस्ती के लिए खाड़ा हो जाएगा कितनों को मारेगा हो, आपने लडने का अपनी भलाई और हक के लिए लडना कुछ गलत बात नहीं है तेरों को मालू में न वो लोग तेरे पीछे पड़े लें तब काड़ा लेंगे, और ग्या गरेंगे? अगर आप उन उनका डर से किदर कोप्चे में जाके छुक जाएंगा तो आपने पे बुजदिली का ठपा लगेगा और आपने को ये बात मंजूर नहीं है आप उन अगर मरेगा ना, तो पस्ती में चुक ताकि लोगों को पता चले काई कुमार तेरी बाते सुनकर मेरे को मेरे मरत की याद आती है ऐसा इच डेरिंग बाच था तेरो को मारने के वास्ते कुमार गुंडे लेके आ रही ला है वो तेरी जिन्दगी का दिया बुचाना चाहता है जी छोड़ो राज रात के लिए किदर को छुप जा आने दो उन लोग को आप उन किदर नहीं जाएगा सोटे बच्चे बुड़ो और और अड़ो को स्कूल में पहुचा दिया है अब बस्ती में सिर्फ हम जवान लोगी बच्चे है तो भी स्कूल चला जा जब तुम लोग सब यहाँ हो तो मुझे को स्कूल भेज रहा है आप उन जैसा सोट में इधर लड़ने के लिए तयार है लेकिन तो अकिला पड़ा लिखा है आप उनकी लड़ाई को तुई कोरट तक ले जाके इंसाफ दिला सकता है बस्ती में रहेगा तो जान को डेंजर ज्यादा रहेगा दुश्मन को माफ कर सकते है बन धोखे बाज को नहीं छोड़ेगा निए उचको बूल गया कि तुने आप उनके भाई को धोखे से माला था भूरा के भाई को मार करी तुने ये खुन खराबा शुरू किया उसने इसके दोसका लेस्वर को मारा ऐसा करके उसने इसका सारा काला धंदा चौपट कर दिया रुद्रा ये लड़ाई मत रोको संभू से तुमारी कोई दुश्मनी है ये नुद्रा उसने ही जीजू का हुलिया बिगाड़ा है तुन निए तुम तीनों उदर जाओ जहां पर दीवार तूटेला है और तुम लग रोड़साइट पे जाओ रहे तुम लग रोड़साइट पे जाओ रहे तुम पतमा के साथ रहने का उसको सीक्यूरूटी दे कौन है रहे तुम अबे ना मॉल चेक करें पड़ोस कम होले में लाइडे के म हुआ है अचा कि अचा कि अचा की अश्ड़साइट पेसाज में सक्ताओ अपना इस एक या की दे ाल्यों उतित्ट थेट yönवार दे में सुम चुम अ components तो ने भरोसी की चटाई पे बैठ के रावन वाला काम किया है बड़ा बुन देनी तरह पिछु से नहीं आप उन सामने से बार करेगा कुमार उसकी बस्ती में मच जा यार रुग जा कुमार अरे कुमार को एधर नहीं है रहें कोना कोना जान मारो यह कि यह आपने सेंठिल को काई कुमार यह तुने जानता छान हृब यह आप असी खुननस नहीं यह पस्तिका मामलया आप उन तरह को नहीं मारेगा चला जाए इधर से, इसे में तेरी बालाई है अबे, डेड़ पसले के छिंगूर तो अपन को धमकी देरा है, तेरी प्रिगाँ प्रिगाँ एक छोटासा जिंगूर छेपूड लड़की का चीख निकाल देता है चल, चल, चल तेरे पुरा भाई, मुझे लगता है यह कोई जूल है उसके लिए अपनके आद्मी और गोड़ा दोनों तैयार है ए, चल रे, रिक्षा, साइड़ना, रंक दिख नहीं रही है के तरेको ए, निकल चल दी, कल्दीवार कि ए, तेर्क छटे करें, निकल चल, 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 Bea Karda, कल, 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 ए, कल, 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 कल ए, र्रुठ, र्रुठ, पिकल, निकल, … कर दो कर दो आप उन चाहता है तो ये बं तुम्हारी गाड़ी के बोनट पे भी फैंक सकता था लेकिन आप उन्हें ऐसा किया नहीं किया आप उनके उपर तुम्हारा बहुत आईसान है तो क्या करों जान की भीग मंगों नए बस आपन के रास्ते में नहीं आने का आप उनकी जिन्देग और आप उन अपने साथ बहुत बड़ा बहुंडर लेके आएगा यहाल किसी वांदी है तेरे औरत को ले जाएगी जानू दा है घर्मर्र शम्भू यह चंदरा के घर की चापी है उसने बोला था कि यह तेरे को देदो शम्भू सम्भू ने राजन की मौत का बदला लेना शुरू कर दिया था और यहां से हुई उसके किंग बनने की सुरुवात राजन के दुस्मन अब उसके दुस्मन बन गए और वो सम्भू को मारने की चाल सोच रहे ले सम्भू भी खुसी खुसी बस्ती में उनका इंतजार कर रहे ला है